नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म अनअकैडमी अभियान पर, जहां पर हम ना सिर्फ आने वाली प्रारंभिक परीक्षा बल्कि सभी एग्जामों को ध्यान में रखते हुए भारत का भूगोल पढ़ रहे हैं, Indian Geography पढ़ रहे हैं। आपको याद होगा कि Indian Geography की हमारी चार क्लासें हो चुकी हैं और ये हमारी पांचवी क्लास है। दोस्तों, हमने डे वन से एक टॉपिक पढ़ना शुरू किया था और उस टॉपिक का नाम है भारत का सामान्य परिचय, general introduction of India. Bharat के सामान्य परिचय में हमने दो बड़े टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। हमने भारत की भौगोलिक स्थिति के बारे में पढ़ लिया है, ज्योग्राफिकल लोकेशन ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ लिया है, साथ ही साथ हमने भारत के राज्य और संघ शासित प्रदेशों के बारे में पढ़ लिया है, इंडिया के स्टेट और यूनियन टेरिटरी के बारे में पढ़ लिया है। कल से हमने एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ना शुरू किया था, भारत की सीमाएं और उसके पड़ोसी देश, India's border and neighbouring country. और इसमें दोस्तों आपको याद होगा तो सबसे पहले हमने ये डिस्कस किया था कि भारत की जो स्थलीय सीमा है वो 15,200 किलोमीटर की है, 15,200 किलोमीटर की स्थलीय सीमा है। वहीं जो कोस्ट लाइन है, जो कोस्ट लाइन है वो भी हमने डिस्कस किया था, 7,516.6 किलोमीटर की भारत की कोस्ट लाइन है, तटीय सीमा है। फिर हमने एक बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस किया था कि भारत की जो स्थलीय सीमा है, इंडिया की जो टेरिस्टोरियल बाउंड्री या फिर लैंड बाउंड्री है, वो सात देशों की सीमा साझा करती है, वो सेवन कंट्रीज के साथ अपनी बॉर्डर को शेयर करती है। उसके देशों के नाम हैं बांग्लादेश, जिसके साथ सबसे ज्यादा सीमा साझा होती है, बांग्लादेश के साथ हमारी लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बाउंड्री है। उसके बाद चाइना, चाइना के बाद दोस्तों पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद नेपाल, उसके बाद म्यांमार, ठीक है, फिर हमने देखा था भूटान और फिर दोस्तों हमने देखा था अफगानिस्तान। और कल की ही क्लास में हमने एक टॉपिक पढ़ना शुरू किया था कि भारत और बांग्लादेश की सीमा, इंडिया और बांग्लादेश की बाउंड्री, और ये भी हम देख रहे थे कि भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन-कौन से मुद्दे हैं। उससे पहले मैं एक बात आपको बता दूं which is very much important कि कल मुझसे एक फैक्चुअल गलती हो गई थी, उसको ठीक कर लीजिएगा कि जो जूरा पर्वत है वो फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बीच की सीमा बनाता है, वो मैं पीडीएफ में भी अपलोड कर दूंगा।
और दूसरी बात, फ्रांस और स्पेन के बीच में पेरिनीज नाम के माउंटेन है, वो फ्रांस और स्पेन की बाउंड्री बनाते हैं। तो जूरा माउंटेन स्विट्जरलैंड और फ्रांस के बीच में है, ये प्लीज अपडेट कर लेना, कमेंट में भी मैंने डाल दिया था और पीडीएफ में भी हम ये अपलोड कर देंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कल दोस्तों हमने भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा के तहत, इंडिया की इंटरनेशनल बाउंड्री के तहत भारत और बांग्लादेश को पढ़ना शुरू किया था। हमने देखा था कि भारत की चार हजार छियानवे किलोमीटर की जो बाउंड्री है, 4096 किलोमीटर की बाउंड्री बांग्लादेश के साथ भारत शेयर करता है। और कितने राज्य हैं तो ये भी आपको याद रखना है कि अगर ये बांग्लादेश है तो भारत के पाँच राज्य हैं। सबसे पहला राज्य यहाँ पर पश्चिम बंगाल देखने मिला था जो सबसे बड़ी बाउंड्री शेयर करता है। फिर दोस्तों असम है, फिर मेघालय है, फिर त्रिपुरा है और फिर दोस्तों मिजोरम है। हमने ये भी देखा था कि त्रिपुरा भारत का एक ऐसा राज्य है जो तीन ओर से बांग्लादेश की सीमा से घिरा हुआ है और त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में जो बाउंड्री है उसे जीरो लाइन के नाम से जाना जाता है। ये बिल्कुल बेसिक बातें जो हमने सीमा के बारे में पढ़ी थी। फिर हमने डिस्कस करना शुरू किया था कि भारत और बांग्लादेश के बीच कौन-कौन से विवाद हैं। तो पहला विवाद है दोस्तों सुंदरवन डेल्टा को लेकर के। क्या विवाद है समझें। तो हमने जाना था कि जो सुंदरवन डेल्टा है वो गंगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया जाने वाला सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। Sundarban is the largest river delta by Ganga and Brahmaputra river. इसमें यह भी याद रखना है कि गंगा जब बांग्लादेश में जाती है तो उसे पद्मा के नाम से जाना जाता है और ब्रह्मपुत्र जब बांग्लादेश में जाती है तो उसे जमुना के नाम से जाना जाता है और इन दोनों का संगम हो जाता है, ये दोनों आपस में मिल जाती हैं तो इसे हम मेघना के नाम से जानते हैं और अल्टीमेटली जो मेघना नदी है वो बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। अब अगर हम सुंदरबन डेल्टा की बात करें दोस्तों, जो कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया जाता है, तो इसे हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। एक वेस्टर्न सुंदरवन, पश्चिमी सुंदरवन, और दूसरा है ईस्टर्न सुंदरवन अर्थात पूर्वी सुंदरवन। दोस्तों पूर्वी सुंदरवन का जो इलाका है वो बांग्लादेश में आता है, जबकि पश्चिमी सुंदरवन वाला जो इलाका है वो भारत के पश्चिम बंगाल में आता है।
इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत में जो सुंदरवन डेल्टा है वो एक आर्द्र भूमि है, वह एक वेटलैंड है। हम आगे वेटलैंड के बारे में भी पढ़ेंगे। और ये ऐसी वैसी आर्द्र भूमि नहीं है दोस्तों, ये रामसर आर्द्र भूमि है। It is the Ramsar wetland. और हमने ये भी जाना था कि ये भारत की 27वीं रामसर भूमि है और भारत की सबसे बड़ी अर्थात लार्जेस्ट रामसर साइट है, जो हमने भारत के सुंदरवन डेल्टा के बारे में जाना था। ये पॉइंट भी याद रखिएगा कि सुंदरवन नाम कैसे पड़ा है, तो यहाँ पर सुंदरी नाम का एक वृक्ष पाया जाता है और यहाँ पर मैंग्रोव वेजिटेशन पाया जाता है। भारत का सबसे ज्यादा मैंग्रोव वेजिटेशन सुंदरवन वाले इलाके में देखने को मिलता है। और यहाँ दोस्तों व्हाइट टाइगर भी, द बंगाल टाइगर भी यहाँ पर पाया जाता है। ठीक है, चलिए, तो ये पहला विवाद था सुंदरबन डेल्टा को लेकर के। फिर याद होगा तो सुंदरबन डेल्टा के बाद दूसरा टॉपिक जो हमने डिस्कस किया था, वो सेकंड टॉपिक जो हमने डिस्कस किया था वो टिपाई मुख बाँध या टिपाई मुख डैम को लेकर के किया था। टिपाई मुख बाँध कहाँ पर है? तो हमने जाना था कि ये बाँध मणिपुर में स्थित है। साहब कौन सी नदी पर है? तो एक नदी है दोस्तों बराक, जो मणिपुर से ही निकलती है। तो बराक नदी और जो आगे जाकर के ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है और ये बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है, तो बराक नदी पर टिपाईमुख बाँध बनाया गया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि बराक जाकर के ब्रह्मपुत्र में मिलती है, तो बांग्लादेश ये कहता है कि बराक जो which is the tributary और ब्रह्मपुत्र, तो इसकी वजह से ब्रह्मपुत्र में पानी कम हो सकता है। ऑल्दो ये इशू रिजॉल्व हो चुका है, बस इतना याद रखिए कि टिपाई मुख बाँध मणिपुर में स्थित है। फिर दोस्तों हमने तीसरा मुद्दा जो डिस्कस किया था जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो तीस्ता रिवर डिस्प्यूट है, जो अब भी भारत और बांग्लादेश के बीच में चल रहा है। हमने जाना था कि जो तीस्ता रिवर है वो सिक्किम से ओरिजिनेट होती है, सिक्किम से ये नदी निकलती है दोस्तों, और सिक्किम में भी जेमू ग्लेशियर से ये नदी निकलती है और सोमाहो लेक से ये नदी निकलती है। सिक्किम के बाद ये पश्चिम बंगाल जाती है, वेस्ट बंगाल जाती है, और वेस्ट बंगाल के बाद ये बांग्लादेश जाती है। बांग्लादेश जाने के बाद ये ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है और फिर अल्टीमेटली ये बंगाल की खाड़ी में चली जाती है। तीस्ता नदी बांग्लादेश की चौथी प्रमुख नदी है और बहुत सारा पानी उसे बांग्लादेश से, तीस्ता नदी का बहुत सारा पानी बांग्लादेश के लिए बड़ा ही उपयोगी है। तो हमेशा से ये विवाद चलता रहा।
कि भारत के पास, इंडिया के पास कितना पानी होना चाहिए और बांग्लादेश के पास कितने पानी का अधिकार होना चाहिए। तो हमने जाना था कि 1983 में, उन्नीस सौ तिरासी में भारत और बांग्लादेश ने इसके लिए एक समझौता किया और कहा गया कि 39% जो पानी है वो भारत इस्तेमाल करेगा, 36% जो पानी है वो बांग्लादेश इस्तेमाल करेगा और 25% जो पानी है उसको अनलोकेटेड या नदी के लिए रखा जाएगा। फिर 2011 में इस चीज को बढ़ाने की बात कही गई, पर भारत में जो वाटर है वो एक स्टेट का सब्जेक्ट है, तो ममता बनर्जी इस बात के लिए अग्री नहीं हुई और ये अग्रीमेंट नहीं हो पाया। तो फिलहाल 1983 का अग्रीमेंट भारत और बांग्लादेश के बीच में लागू या जारी है। एक बात यह भी याद रखना कि जो तीस्ता नदी है इसकी सबसे सहा, प्रमुख सहायक नदी है रंगोत रिवर। इसको रंगीत भी कहा जाता है, रंगित भी कहा जाता है और ये भी सिक्किम की एक महत्वपूर्ण नदी है। तो ये तीसरा विवाद था जो हमने डिस्कस किया था। फिर चौथे नंबर पर हमने एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया था और ये था दोस्तों तीन बीघा कॉरिडोर को लेकर के। तीन बीघा कॉरिडोर से पहले हमने एक शब्द समझा था और उस शब्द का नाम है अंतः क्षेत्र, उस शब्द का नाम है एनक्लेव, याद होगा आपको। और एनक्लेव का मतलब होता है कि जैसे ये एक देश है और यहाँ पर ये दूसरा देश है, तो अगर इस देश का कुछ हिस्सा यहाँ पर है और इस देश का कुछ हिस्सा यहाँ पर है तो इन्हें एनक्लेव कहा जाएगा, इन्हें अंतः क्षेत्र कहा जाएगा। तो इसी तरीके से हमने देखा था कि इस तरीके का एक मैप समझें कि ये भारत है, ये इंडिया है और भारत के बाजू में यहाँ पर साहब ये बांग्लादेश लगा हुआ है। लेकिन बांग्लादेश के दो इलाके जिसे अंगपोत्ता और दोहग्राम कहा जाता है, अंगपोत्ता और दोहग्राम, ये अंगपोत्ता वाला इलाका है, ये दोहग्राम वाला इलाका है। तो ये भारत के इलाके में आते हैं, इंडिया के इलाके में आते हैं। तो कनेक्टिविटी का बहुत बड़ा इशू था। तो भारत और बांग्लादेश की सरकार ने ये डिसीजन लिया 1992 में कि हम क्या करेंगे, पश्चिम बंगाल के, वेस्ट बंगाल के कूच बिहार वाले इलाके में एक कॉरिडोर बनाएँगे जो अंगपोत्ता दोहग्राम को बांग्लादेश के साथ कनेक्ट करेगा। तो इस चीज को कनेक्ट करने के लिए एक कॉरिडोर बनाया गया और इसी कॉरिडोर को तीन बीघा कॉरिडोर कहा जाता है। शुरुआत में इसमें कम आवर्स में आने की अनुमति थी। 2011 से ये कॉरिडोर 24 घंटे के लिए ओपन कर दिया गया, 24 आवर्स के लिए इसे ओपन कर दिया गया। तो ये चौथा मुद्दा था। फिर हमने कल पांचवें और आखिरी मुद्दे की चर्चा की थी दोस्तों, और पांचवें मुद्दे का नाम था कि भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन-कौन सी ट्रेन्स चलती हैं। तो हमने जाना कि भारत और बांग्लादेश के बीच में तीन ट्रेनें चलती हैं दोस्तों। सबसे पहली ट्रेन जो भारत और बांग्लादेश के बीच में चलाई गई उसका नाम था बंधन, ठीक है, उसका नाम था बंधन, ठीक है। बंधन के बाद दूसरी ट्रेन चलाई गई, उसे हम मैत्री के नाम से जानते हैं। और मैत्री के बाद जो तीसरी ट्रेन चलाई गई उसे हम मिताली के नाम से जानते हैं, जो 2022 में जून में इस ट्रेन को शुरू किया गया। तो ये भी आपको याद रखना है कि मैत्री, I think मैं थोड़ा सा मुझे लगता है इस मिस्टेक हुआ है, Maitri was the first one, ठीक है, एक बार Maitri was the first one जो 2008 में शुरू हुई थी, बंधन 2018 में शुरू हुई थी और 2022 में मिताली शुरू हुई है। तो ये तीन ट्रेनें हैं जो भारत और बांग्लादेश के बीच में चलती हैं। तो ये पॉइंट दोस्तों हमने रिवाइज कल हमने पढ़े थे, उम्मीद करता हूं, देखिए मैत्री 2008 में, बंधन 2018 में और मिताली 2022 में। तो इतने मुद्दे हमने कल तक की क्लास में पढ़ लिए थे। अगर कल आपको समझ नहीं आए तो उम्मीद करता हूं इस क्विक रिवीजन के द्वारा पूरे टॉपिक आपके रिवाइज हो गए होंगे। चलिए तो आगे बढ़ाते हैं क्लास को और भारत और बांग्लादेश के बीच में दूसरे कौन से मुद्दे हैं उनकी चर्चा अब हम करते हैं। तो अगला मुद्दा जो भारत और बांग्लादेश के बीच में है वो फरक्का बैराज को लेकर के है। देखो बैराज एक प्रकार का बांध होता है, एक प्रकार का डैम होता है और आप जानते हैं कि डैम के द्वारा नदी का पानी रोका जाता है और उसके तीन काम होते हैं। पानी रोकने के बाद पहली बात तो वहां से नहरें निकाली जाती हैं जिसका काम इरिगेशन में होता है। नहर निकालने के अलावा वहां पर हाइड्रो पावर बनाए जाते हैं प्रोजेक्ट, ठीक है, तो विद्युत का उत्पादन होता है। और तीसरा, उस क्षेत्र का उपयोग मत्स्य उत्पादन और पर्यटन के लिए किया जाता है, फिशरीज और साथ ही साथ में टूरिज्म के लिए भी उसे डेवलप किया जाता है। तो दोस्तों फरक्का बैराज क्या है और क्या विवाद है इसकी हम चर्चा करेंगे। तो भारत की एक बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है जो उत्तराखंड से निकलती है और इस नदी का नाम है दोस्तों गंगा। और गंगा भारत के बाद बांग्लादेश में जाती है और ये बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। भारत की जीवन रेखा गंगा, ठीक है। अब कहानी को जरा समझिएगा कि इसमें क्या बातें हैं। तो गंगा की एक वितरिका है, गंगा की एक डिस्ट्रीब्यूटरी है, सहायक नदी नहीं कह रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं कि गंगा की एक वितरिका है, एक डिस्ट्रीब्यूटरी है जिसका नाम है हुगली।
जिसका नाम क्या है? हुगली। और हुगली नदी के किनारे एक बंदरगाह है दोस्तों, और इसे कहा जाता है कलकत्ता बंदरगाह, कोलकाता पोर्ट। और इसको एक और नाम दिया जाता है पूर्व का London, London of the East. ठीक है, इस किस नदी पर है? हुगली नदी पर है। तो हुगली नदी पर एक बंदरगाह है जिसे कलकत्ता बंदरगाह कहा जाता है, और हुगली जो है वो गंगा की वितरिका है, डिस्ट्रीब्यूटरी है। देखो दो अंतर समझना, सहायक नदी का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि ये एक नदी है और इस नदी में जब दूसरी नदियाँ आकर के मिलती हैं तो इन्हें हम सहायक नदी कहते हैं दोस्तों। लेकिन जब एक मुख्य नदी में से, जब एक प्रमुख नदी में से एक दूसरी नदी बाहर निकल जाए तो इसे हम वितरिका कहते हैं, इसे हम डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं। तो ये अंतर आपको याद रखना है। अब समस्या समझिएगा कि क्या प्रॉब्लम जा रही थी। देखो कलकत्ता बंदरगाह एक बहुत महत्वपूर्ण बंदरगाह है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है। तो हुगली नदी में एक समस्या जाने लगी जिसे गाद की समस्या कहा जाता है, जिसे सिल्ट की समस्या कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारी गाद यहाँ पर इकट्ठी होने लगी, जिसकी वजह से ये बंदरगाह अच्छे से काम नहीं करता था और इसके मैनेजमेंट का खर्चा बहुत ज्यादा आने लगा। तब एक सलाह दी गई, तब एक सजेशन दिया गया कि साहब एक काम करते हैं, एक काम करते हैं कि अगर हम इस नदी में पानी को बढ़ा दें, अगर हम इसमें वाटर को बढ़ा दें तो ये गाद की समस्या को रिजॉल्व किया जा सकता है। तो पश्चिम बंगाल में एक जगह है दोस्तों, यहाँ पर पश्चिम बंगाल में एक जगह है वेस्ट बंगाल में, और इस जगह का नाम है मुर्शिदाबाद। ठीक है, जगह का नाम क्या है? मुर्शिदाबाद। तो मुर्शिदाबाद में 1975 में एक डैम शुरू किया गया और इसी बाँध को हम फरक्का बैराज के नाम से जानते हैं। तो फरक्का बैराज का जो पानी है वो हुगली नदी में पहुँचाया जाने लगा, जिससे यहाँ पर गाद की समस्या खत्म हो गई और कलकत्ता बंदरगाह आसानी से और अच्छी तरह से काम करने लगा। लेकिन अब फरक्का बैराज को लेकर के कुछ समस्याएँ आ रही हैं। पहली समस्या जो बिहार के मुख्यमंत्री ने कही कि फरक्का बैराज को खत्म किया जाना चाहिए क्योंकि इससे बिहार वाले इलाके में बाढ़ आ रही है। दूसरी समस्या और बड़ी है। समस्या यह है दोस्तों कि एक मछली की प्रजाति है जिसे हिल्सा कहा जाता है। हिल्सा, हिल्सा एक मछली की प्रजाति है, एक मछली का नाम है। तो हिल्सा एक ऐसी मछली है जो सामान्यतः समुद्र में रहती है, ओशियन में रहती है, लेकिन वो एक समय के बाद नदियों के अंदर आ जाती है आश्रय लेने के लिए। तो जब तक फरक्का बाँध नहीं बना था तो ये मछलियाँ दोस्तों आगरा तक पहुँच जाती थी, यहाँ तक ये मछलियाँ आ जाती थी। लेकिन फरक्का बाँध बनने के बाद ये मछलियाँ नहीं आ रही हैं, जिससे फिशरीज इंडस्ट्री को नुकसान हो रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है कि हिलसा मछली नहीं आ रही है। अब कहा जा रहा है कि जो फरक्का बैराज है, हम उसमें एक फिश पास बनाएँगे, मतलब मछलियों के लिए एक जगह बनाएँगे जहाँ से मछलियाँ निकल सकें, ताकि इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया जा सके। तो फरक्का बैराज अभी चर्चा में है। ये बेसिक पॉइंट कुछ याद रखिएगा कि कब बना था, तो इसका फाउंडेशन शुरू हुआ था 21 अप्रैल 1975 को। कहाँ पर है? मुर्शिदाबाद में है, पश्चिम बंगाल में। और उद्देश्य मैंने आपको बता ही दिया कि कलकत्ता बंदरगाह में गाद की समस्या को रिजॉल्व करना। यहाँ पर देख भी सकते हैं, ये फरक्का बैराज है, ये हिलसा फिश है जो आपको यहाँ दिखाई देगी और ये अल्टीमेटली जा रहा है। पटना में कहा गया कि पटना में बहुत सारी बाढ़ आ गई जो फरक्का बैराज की वजह से आई, तो इसको खत्म किया जाना चाहिए। ये सारी बातें उठ रही हैं। ये हुगली नदी है और ये देखिए जैसे ही गंगा बांग्लादेश में जाती है उसका नाम पद्मा हो जाता है। और यहाँ देखो ये जो है ना, ये आखिरी में देख रहे हो, ये यहाँ पर आपका वो सुंदरबन डेल्टा शुरू हो जाएगा, नदी का डेल्टा बनना शुरू हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि फरक्का बैराज वाला मुद्दा भी क्लियर हो गया होगा और कोई बहुत ऐसा नहीं कि समझने वाले, बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि विवाद क्या चल रहा है। और इस मछली का नाम याद रखना हिलसा, और थोड़ा सा पढ़िएगा इसके बारे में कि हिलसा नदी कब आती है, कैसे आती है, तो हिलसा मछली जो है वो किस तरह से आ जाती है, किस मौसम में आती है। ठीक है, अब अगला इशू क्या है भारत और बांग्लादेश के बीच में? तो अगला ये अच्छा वाला इशू है जो रिजॉल्व हो गया है, जिसे भारत बांग्लादेश का भूमि बॉर्डर समझौता कहा जाता है। तो शुरुआत में हमने आपको एक कहानी समझाई थी दोस्तों, और कहानी हमने आपको एनक्लेव की समझाई थी। हमने आपको बताया था कि ये भारत वाला इलाका है और ये बांग्लादेश वाला इलाका है। तो जब भारत और बांग्लादेश की बाउंड्री इतनी आसान नहीं है जो मैंने यहाँ पर बना दी है, बहुत टिपिकल सी बाउंड्री है। तो बांग्लादेश के लगभग इक्यावन एनक्लेव, ऑलमोस्ट 51 एनक्लेव भारत में आते थे और भारत के लगभग 111 अंतः क्षेत्र, 111 एनक्लेव बांग्लादेश वाले इलाके में आते थे। अब समस्या आप क्लियरली समझ पा रहे हैं जो कल हमने आपको बताई थी कि आप खुद सोचिए कि ये भारत का हिस्सा है लेकिन ये चारों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, तो ना यहाँ के नागरिकों को अधिकार मिलेंगे ना ही सुविधाएँ मिलेंगी। तो इन्हें कहा जाता था कि ये ऐसे नागरिक जो किसी देश के नहीं है, तो इनके अधिकारों का हनन हुआ, इनके बेसिक ह्यूमन राइट्स का हनन हुआ, वायलेशन हुआ। तो दोस्तों 1974 में, 1974 में भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और बांग्लादेश के मुजीबुर रहमान ने एक समझौता किया और उन्होंने कहा कि हम एक काम करते हैं कि जो भारत के एनक्लेव बांग्लादेश में है उसे हम बांग्लादेश में मर्ज कर लेंगे और जो बांग्लादेश के एनक्लेव इंडिया में है तो उन्हें इंडिया में मर्ज कर दिया जाएगा। लेकिन इसमें एक समस्या आ रही थी। समस्या ये आ रही थी दोस्तों कि इसमें भारत के चार राज्य शामिल थे, इंडिया के चार स्टेट इन्वॉल्व थे। सबसे पहले पश्चिम बंगाल इन्वॉल्व था, असम इन्वॉल्व था, मेघालय इन्वॉल्व था और त्रिपुरा इन्वॉल्व था। मिजोरम इन्वॉल्व नहीं था, ऑल्दो मिजोरम का हिस्सा आता है पर मिजोरम इसमें इन्वॉल्व नहीं था। त्रिपुरा, यहाँ पर असम है, यहाँ पर मेघालय है और पश्चिम बंगाल है। और भारत में एक प्रावधान है कि अगर कोई भी जमीन आप भारत की कम या ज्यादा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको संविधान संशोधन करना होगा, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना होगा और संविधान संशोधन करके पहली जो अनुसूची है, फर्स्ट शेड्यूल है, जिसमें भारत के राज्य और संघ शासित प्रदेशों की जानकारी दी गई है, जिसमें इंडिया के स्टेट और यूनियन टेरिटरी की इंफॉर्मेशन दी गई है, इसका संशोधन करना पड़ेगा, अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो 1974 में यह समझौता हुआ पर भारत में संविधान संशोधन नहीं हो पाया। फाइनली दोस्तों सात मई, सेवेंथ मई 2015 को भारत का सौवां संविधान संशोधन पारित हुआ और सौवें संविधान संशोधन के द्वारा यह निर्णय लिया गया कि साहब बांग्लादेश के इक्यावन एनक्लेव जो भारत में है वो भारत में मिला लिए जाएँगे, वो इंडिया का हिस्सा हो जाएँगे और भारत के 111 एनक्लेव जो बांग्लादेश में है वो बांग्लादेश को दे दिए जाएँगे, उन पर बांग्लादेश का ही अधिकार हो जाएगा। तो ये था दोस्तों सौवां संविधान संशोधन या भारत और बांग्लादेश के बीच में किया गया लैंड बॉर्डर अग्रीमेंट। अब आप में से बहुत से लोग कहेंगे कि सर भारत को सिर्फ 7000 एकड़ मिला जबकि भारत का 17,000 एकड़ का इलाका चला गया, 10,000 एक, हमको लगभग 10,000 एकड़ का नुकसान हुआ। पर याद रखिए ह्यूमैनिटी is important. वहाँ पर जो लोग रह रहे थे ना तो उनके कोई अधिकार थे, ना ही उनको कोई सुविधाएँ मिल रही थी। अब कम से कम वो एक देश के नागरिक कहलाएँगे और सिटीजनशिप बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसका एहसास हमें नहीं होता क्योंकि कभी हम सोचते नहीं हैं, पर एक दिन सोचिए कि अगर हमारी आइडेंटिटी खत्म कर दी जाए, आपकी कोई आइडेंटिटी ना हो, रिकॉर्ड ना हो, तो आपके लिए सर्वाइवल कितना मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए that is a very good decision of a government और ये पुराना समझौता है।
जिसे अब लागू किया गया है। तो ये सौवा समझौता, ये सौवा संविधान संशोधन है भारत और जिसके द्वारा लैंड बॉर्डर अग्रीमेंट किया गया भारत और बांग्लादेश के बीच में। ठीक है, चार स्टेट इन्वॉल्व हैं, असम, वेस्ट बंगाल, मेघालय और त्रिपुरा। आगे बढ़ते हैं, अब हम आखिरी इशू की चर्चा करेंगे दोस्तों, और ये इशू है इलीगल माइग्रेशन, अवैध प्रवासन। तो इस मुद्दे को जरा समझिए कि इस मुद्दे की शुरुआत कैसे हुई। तो इसके लिए जरा मैप देखिए भारत और बांग्लादेश का। ये बांग्लादेश है और ये हर तरफ से भारत से लगा हुआ है, तो भारत में आना यहाँ से आसान है, कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है इंडिया में यहाँ, बांग्लादेश से इंडिया में एंटर करना बहुत बड़ी बाउंड्री है, कहीं से भी आप भारत में आ सकते हैं। अब इशू की शुरुआत कैसे होती है, तो इशू की शुरुआत 1947 में ही हो गई थी। 1947 में आप जानते हैं कि भारत का विभाजन किया गया और भारत का विभाजन करके भारत तो है ही है, इंडिया तो है ही है, साथ ही साथ पाकिस्तान का निर्माण किया गया। और दोस्तों आज जिसे हम बांग्लादेश के रूप में जानते हैं, ये जो बांग्लादेश के रूप में है, ये पहले पाकिस्तान का हिस्सा था और इसे ईस्टर्न पाकिस्तान कहा जाता था, इसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। और ये जो इलाका है ये वेस्टर्न पाकिस्तान कहलाता था, पश्चिमी पाकिस्तान कहलाता था। मतलब आप सोचिए कि बीच में भारत है, कोई कनेक्टिविटी नहीं है, फिर भी ये दो देश इस तरीके से चला करते थे। तो Bangladesh was basically the eastern Pakistan, ये बेसिकली पूर्वी पाकिस्तान का हिस्सा कहलाता था। तो जब विभाजन हुआ तभी बहुत सारे लोग भारत में आ गए। एक्चुअल प्रॉब्लम कहां से शुरू होती है वो समझिए। 1970 के बाद, खासतौर पे 1965 के बाद, जब पश्चिमी पाकिस्तान ने ईस्टर्न पाकिस्तान को दबाना शुरू कर दिया, तो यहाँ पर बहुत सारे विद्रोह होने लगे, यहाँ पर बहुत हड़कंप बचने लगा, तो बहुत सारे लोग भारत के लिए माइग्रेट करने लगे, इंडिया की ओर प्रवास करने लगे। ये बात 1970 तक आते आते बहुत ज्यादा बढ़ गई, ये चीज एक्सट्रीम हो गई। अब बहुत सारे लोग भारत आने लगे। यही रीजन रहा कि 1971 में भारत वॉर में आना नहीं चाहता था, लेकिन भारत के पास ऑप्शन नहीं बचा क्योंकि बहुत सारे लोग माइग्रेट होकर के इंडिया आ रहे थे। तो 1971 में जब बांग्लादेश में एक युद्ध हुआ और उसके बाद बांग्लादेश का गठन हुआ फाइनली, भारत का बहुत बड़ा योगदान है बांग्लादेश को बनाने में, मुक्ति वाहिनी ऑपरेशन, ये सारी चीजें। तो बांग्लादेश जब बन गया तब दोस्तों इस समय बहुत सारे लोग माइग्रेट होके इंडिया में आ गए। बांग्लादेश तो बन गया, सारी चीजें हो गई, लेकिन भारत में बहुत 10-20 लाख लोग भारत आ चुके थे। तो भारत में भी ये लोग मेनली असम वाले इलाके में गए। तो असम में दोस्तों बहुत सारे विद्रोह होने लगे, बहुत सारे प्रोटेस्ट होने लगे और खास तौर पर ये विद्रोह कौन कर रहा था? तो ये विद्रोह ऑल असम स्टूडेंट यूनियन या आसू के द्वारा किए जा रहे थे। लोगों का कहना था कि हमारे अधिकार छिनेंगे, हमारी नौकरियाँ जाएँगी अगर बाहर के लोग भारत आएँगे। तो फाइनली इस विद्रोह को शांत करने के लिए केंद्र सरकार और ऑल असम स्टूडेंट यूनियन के बीच में 15 अगस्त 1985 को एक समझौता हुआ। 15 अगस्त 1985 को एक समझौता हुआ जिसे असम अकॉर्ड कहा जाता है। तो इस असम अकॉर्ड में जो पहली बात कही गई वो ये कही गई कि जो असम है वहाँ पर एनआरसी को लागू किया जाएगा, वहाँ नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप को लागू किया जाएगा। एनआरसी क्या होता है वो समझेंगे पहले। तो एनआरसी बेसिकली दोस्तों 1951 में बनाया गया था और इनमें उन सभी लोगों के नाम हैं जो उस समय भारत के नागरिक थे। तो जो भी भारत के सिटीजन होते हैं उनका नाम एनआरसी या नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप में होता है, लेकिन इसे लागू नहीं किया जाता है। इसके लागू करने का मतलब है कि फिर ये देखा जाएगा कि कितने लोगों का नाम इसमें है और जिसका भी नाम इसमें नहीं होगा उसे देश से बाहर कर दिया जाता है। तो इसे सिर्फ अभी असम में लागू किया गया है और इसे उन्हीं राज्यों में लागू किया जाता है जहाँ बाहर से लोग ज्यादा आते हैं। लेकिन इसमें भी एक बात कही गई, असम अकॉर्ड में एक बात कही गई कि आप 1951 का डेटा मत लो, आप इसमें एक काम करो, ऐसे लोग जो 24 मार्च, जो 24 मार्च 1971 के बाद, 24 मार्च 1971 के बाद भारत आए हैं उनको बांग्लादेश भेज दो। तो एक्चुअल रूल तो ये है कि 1951 के हिसाब से एनआरसी को लागू होना चाहिए, पर असम अकॉर्ड में यह कह दिया गया कि 1971 के बाद जितने भी लोग असम वाले इलाके में आए हैं उन्हें बाहर कर दिया जाए और इसे हाल ही में लागू किया गया है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है कि असम अकॉर्ड के तहत एनआरसी की बात कही गई थी और एनआरसी 24 मार्च 1971 के बाद जिन जिन का नाम वोटर लिस्ट में नहीं है उन्हें असम से बाहर करने की बात कही गई। तो ये मुद्दा है दोस्तों <coughs> अवैध प्रवासन का, ये मुद्दा है इलीगल माइग्रेशन का। तो इस तरह दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच में ये आठ प्रमुख मुद्दे थे। तो बहुत अच्छे से हमने इस टॉपिक को कंप्लीट किया। पहले तो हमने ये देखा कि भारत की कितनी सीमा बांग्लादेश से जुड़ती है, फिर एक एक करके हम मुद्दों की चर्चा करते गए, एक एक करके हम इश्यूज को डिस्कस करते गए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर। पहले मैं एक मिनट का ब्रेक लेता हूं, फिर हम भारत और चीन की चर्चा करेंगे, इंडिया और चाइना की चर्चा करेंगे, ठीक है।
चलिए, तो अब दोस्तों हमें अगले टॉपिक पर बढ़ना है और हमें भारत और चीन की सीमा की चर्चा करना है, इंडिया और चाइना की बॉर्डर को डिस्कस करना है। तो जैसा कि हम कल की क्लास में डिस्कस कर चुके थे कि भारत और चीन के बीच में 3488 किलोमीटर लंबी सीमा है, जो भारत के चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। अगर हम भारत के मैप को देखें तो सबसे पहले यहाँ पर लद्दाख आएगा जो यूनियन टेरिटरी है, उसके बाद भारत के राज्यों में हिमाचल प्रदेश आएगा, फिर दोस्तों उत्तराखंड आएगा, फिर जब यहाँ पहुँचेंगे तो सिक्किम दिखाई देगा और सिक्किम के बाद इस पूरे इलाके में अरुणाचल प्रदेश दिखाई देगा। तो चार राज्य हैं साहब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, और चार राज्यों के साथ एक केंद्र शासित प्रदेश है, एक यूनियन टेरिटरी है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत और चीन के बीच जो सीमा है उसके दो अलग-अलग नाम हैं। देखो, अगर हम भारत और चीन के बीच की, जैसे यहाँ पर चाइना है, ये भारत है, यहाँ इंडिया है और ये चाइना है, तो भारत और चीन के बीच में हुआ यह था कि तीन एक्चुअली देश थे यहाँ पर, एक देश भारत और भारत के बाद आता था तिब्बत और तिब्बत के बाद चीन। चीन का अधिकार तिब्बत पर नहीं था, चीन ने बाद में तिब्बत को ऑक्यूपाई किया। तो इन तीनों के बीच में सीमाओं की समस्या थी, बाउंड्री की समस्या थी। तो उस समय ब्रिटेन का हिस्सा था भारत। तो 1914 में, 1914 में शिमला में एक मीटिंग बुलाई गई और तीनों देशों के प्रतिनिधियों को बुलाया गया। और शिमला अग्रीमेंट करने के बाद एक व्यक्ति थे जिनका नाम था हेनरी मैकमोहन। तो हेनरी मैकमोहन ने क्या किया दोस्तों, हेनरी मैकमोहन ने भारत, तिब्बत और चीन के बीच में एक सीमा बनाई और उसी सीमा को आज हम मैकमोहन नाम के लाइन से, मैकमोहन रेखा के नाम से जानते हैं। अब समस्या कब हुई दोस्तों, तो समस्या की शुरुआत होती है उन्नीस में 1962 में। तो उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर अटैक कर दिया, चाइना ने इंडिया पर अटैक कर दिया और अटैक करने के बाद भारत का जो अक्साई चिन वाला इलाका है, जो आपको इस मैप में दिखाई देगा कि भारत का जो अक्साई चिन वाला इलाका है, इस पर अवैध अधिकार कर लिया, इस पर इलीगल तरीके से ऑक्यूपाई कर लिया। और दोस्तों तब भारत और चीन के बीच में यहां पर एक सीज फायर लाइन या एक टेम्पररी लाइन बनाई गई और इसे एल ए सी कहा जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। तो ये दोनों ही सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं कि भारत और चीन के बीच में औपचारिक सीमा कौन सी है, तो ऑफिशियल जो बाउंड्री है वो मैकमोहन बाउंड्री है जो भारत और चीन को डिवाइड करती है। लेकिन चीन ने उन्नीस सौ बासठ में भारत पर अटैक किया और अवैध तरीके से, इलीगल तरीके से अक्साई चिन वाले इलाके पर कब्जा कर लिया दोस्तों, और उस इलाके पर यहाँ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बनाई, एलएसी को उसने बना दिया। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब हम आगे बढ़ें तो हम डिस्कस करेंगे कि भारत और चीन के बीच में कौन-कौन से प्रमुख मुद्दे हैं। एक मिनट यार, देखिए क्या हुआ कि बॉटल में ना बहुत बहुत एक्सट्रीम ठंडा पानी भर दिया था किसी ने, तो आपको पता ही होगा जब बहुत ठंडा पानी आप पीते हो तो आपकी जीभ में तो जल से जाते हैं, तो कुछ इशू हो गया जस्ट, तो मुझे पता भी नहीं था। ओके, तो भारत और चीन के बीच में प्रमुख मुद्दे कौन से हैं, मेजर इश्यूज कौन से हैं? तो आठ प्रमुख मुद्दे हैं भारत और चीन के बीच में। पहला मुद्दा है भारत और चीन का युद्ध, दूसरा ब्रह्मपुत्र नदी विवाद, ब्रह्मपुत्र रिवर डिस्प्यूट, डोकलाम पठार विवाद, Kailash Mansarovar, one belt one road initiative, OBOR योजना, गलवान घाटी का विवाद, पैंगोंग त्सो झील का विवाद और अरुणाचल प्रदेश का विवाद। ये आठ भारत और चाइना के बीच में डिस्प्यूट चलते हैं और आठों ही डिस्प्यूट में आप देखोगे India is always a peaceful country, किसी भी चीज में भारत कभी विवाद बनाता ही नहीं है दोस्तों। ये सारी चीजें आपको चाइना की ओर से देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। चले तो आगे बढ़ते हैं और एक एक विवाद का अब हम अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले हम भारत और चीन युद्ध की बात करेंगे। तो भारत और चीन के बीच में उन्नीस सौ बासठ में एक युद्ध हुआ था, 1962 में एक वॉर हुआ था। और जैसा कि हमने आपको बताया कि ये सारा हिस्सा भारत का है, everything is the integral part of India. ये जो मैप मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ ये सिर्फ अध्ययन के लिए बता रहा हूँ, everything is the integral part of India. तो यहाँ पर आप देखोगे कि भारत का ये हिस्सा है जो फिलहाल लद्दाख में आता है और इस हिस्से को अक्साई चिन कहा जाता है दोस्तों। ये अक्साई चिन वाला इलाका इसका नाम है। तो इस हिस्से पर चीन ने कब्जा कर लिया दोस्तों, ये अवैध कब्जा है चीन का।
This is the illegal occupance of China. और तब भारत और चीन के बीच में यहाँ एक युद्ध विराम रेखा बनानी पड़ी, एक सीज फायर लाइन बनानी पड़ी और इसी को L A C line of actual control कहा जाता है, वास्तविक नियंत्रण रेखा कहा जाता है। इसके बाद चीजें यहाँ पर खत्म नहीं हुई। तो 1962 में चाइना को ये हिस्सा मिल गया और ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हो ग्रीन कलर से, ये पूरा हिस्सा दोस्तों 1947-48 में पाकिस्तान के साथ जो भारत का युद्ध हुआ था, तो इस हिस्से पर पाकिस्तान ने अवैध तरीके से कब्जा कर लिया था, पाकिस्तान ने इसको इलीगली ऑक्यूपाई कर लिया था और इसे पीओके कहा जाता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहा जाता है। तो पीओके का इतना हिस्सा जिसे शक्सगाम घाटी कहा जाता है, तो ये शक्सगाम घाटी वाला इतना इलाका ये पाकिस्तान ने चीन को गिफ्ट में दे दिया, इसे गिफ्ट कर दिया। तो आप समझ रहे हो ना, ये वही बात है कि आप ऑलरेडी दूसरे की चीज लिए हुए हो और उस चीज को आप किसी तीसरे व्यक्ति को गिफ्ट कर दो, तो ये हरकत पाकिस्तान ने की थी दोस्तों। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है कि it is the integral part of India. इसीलिए कभी भी कोई आपसे पूछे कि ये पीओके क्या है, तो कभी भी उसको पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बोलोगे आप, अक्साई चीन को कभी भी चीन का हिस्सा नहीं बोलोगे। Everything is the integral part of India. इसीलिए हम क्या बोलते हैं, हम हमेशा इसे पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं, जबकि पाकिस्तान वाले इसे आजाद कश्मीर के नाम से बुलाते हैं। ठीक है, तो हमेशा कभी आप मेंशन करोगे तो it's PoK, Pak occupied Kashmir. और पीओके और यहाँ पर भी एक युद्ध विराम रेखा खींची गई है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर और भारत में एक युद्ध विराम रेखा खींची गई और इसे एलओसी कहा जाता है, लाइन ऑफ कंट्रोल कहा जाता है, नियंत्रक रेखा कहा जाता है। और ये शक्सगाम घाटी वाला इलाका है जो उन्नीस में पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट कर दिया था। तो ये पहला विवाद है भारत और चीन के बीच में, और भारत लगातार इस चीज की मांग करता है कि ये हिस्सा जो भारत का है, शुड बी, भारत को ये हिस्सा वापस मिलना चाहिए। दूसरा इशू बहुत बड़ा है भारत की सिक्योरिटी के लिए, और ये इशू है ब्रह्मपुत्र नदी को लेकर के। ध्यान से समझिएगा, ये सबसे महत्वपूर्ण विवाद है जो भारत और चीन के बीच में चल रहा है। देखो, सीमा विवाद तो चल रहा है, पर ये एक बड़ा ही क्रूशल मुद्दा है। क्रूशल इसलिए है कि आप जानते हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो तिब्बत वाले इलाके से ओरिजिनेट होती है और फिलहाल जो तिब्बत वाला इलाका है उस पर चीन का अधिकार है। और यहाँ से जब ये नदी निकलती है तो इसे सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है या यारलुंग सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। फिर ये बहती हुई यहाँ पर एक मोड़ बनाती हुई भारत में प्रवेश करती है और कैनियन बनाते हुए भारत में प्रवेश करती है और भारत में फिर इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। अब चीन क्या कर रहा है दोस्तों कि चीन ब्रह्मपुत्र नदी पर चार बहुत बड़े डैम बना रहा है, चार मेगा डैम का कंस्ट्रक्शन कर रहा है। कौन कौन से डैम है? दागू डैम है, जिक्सू डैम है और जांगमू डैम है और जियाचा डैम है। ये चार बहुत बड़े डैम बन रहे हैं क्योंकि दागू डैम के द्वारा 640 मेगावाट बिजली आएगी, जांगमू के द्वारा 510 मेगावाट बिजली आएगी, जियाचा के द्वारा 320 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। अब इससे भारत के लिए कंसर्न क्या-क्या है? देखो, ये जो इलाका है ना, ये पहाड़ी इलाका है, यहाँ पर स्लोप बहुत ज्यादा रहता है, मतलब पानी बहुत तेज गति से नीचे आता है। अब बाँध में, इन डैम में बहुत बड़ी मात्रा में वाटर को स्टोर किया जाता है। तो मान लो कभी भारत का युद्ध हुआ चीन के साथ, तो उसे कुछ नहीं करना, इन चारों डैम को ओपन कर देना है। इन चारों डैम को ओपन करने से ये पूरे इलाके में इतनी भयंकर बाढ़ आएगी जो हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। दूसरी समस्या क्या है कि यहाँ पर अगर चार इतने बड़े बाँध बना लिए जाएँगे तो ब्रह्मपुत्र में पानी की कमी आएगी और ब्रह्मपुत्र नॉर्थ ईस्ट और खास तौर पर असम के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण नदी है दोस्तों। तो यहाँ पर पानी की समस्या आएगी और इससे सिर्फ भारत को दिक्कत नहीं होगी, ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश की भी महत्वपूर्ण नदी है तो बांग्लादेश को भी समस्या होगी। और इसकी वजह से जब यहाँ पानी की कमी आएगी तो भारत डैम नहीं बना पाएगा और अगर इंडिया डैम नहीं बना पाएगा तो इंडिया में इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। और ये बहुत बड़ा मुद्दा है, खासतौर पर युद्ध के समय अगर इतने बड़े पानी को डिस्चार्ज किया जाता है तो भारत का जो मैदानी इलाका है असम, वहाँ पर बहुत सारी समस्याएँ आ सकती हैं। तो भारत हमेशा इस बात का विरोध करता है, इन बांधों का विरोध करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरे मुद्दे की बात करते हैं। तीसरा मुद्दा फेमस हुआ था, बहुत चर्चा में आया था, सभी ने पढ़ा होगा, और ये डोकलाम पठार विवाद है जिसे डोकला प्लेटू विवाद भी कहा जाता है। तो पहले आपको ये समझना होगा कि ये डोकलाम पठार है कहाँ पर। तो डोकलाम पठार जो है दोस्तों वो भूटान वाले इलाके में है। यहाँ पर देखिए ध्यान से, इस मैप में अगर आप देखोगे तो इस वाले इलाके में यहाँ कहीं डोकलाम पठार आता है, जहाँ पर मैंने अंडरलाइन किया है। तो सर ये चीज भूटान में है तो भारत को इसमें क्या दिक्कत हो रही थी? तो भूटान की चुंबी घाटी के पास ये स्थित है। अब समझते हैं कि भारत इसमें इन्वॉल्व क्यों हुआ और विवाद क्या हुआ। तो यहाँ पर भूटान में एक चुंबी वैली है और वहीं पर दोस्तों क्या है, डोकलाम पठार स्थित है, डोकला प्लेटू है। तो यहाँ पर आप देखें तो तीन देशों का जंक्शन है, एक तो खुद भूटान, दूसरा चीन और तीसरा भारत। तो ये मान लीजिए कि भूटान की चुंबी घाटी है, चुंबी वैली है और यहीं पर डोकलाम पठार है। तो यहाँ से चाइना है, यहाँ से इंडिया है और यहाँ से भूटान है ही है, ठीक है। अब इशू ये है भारत के साथ चीन ने क्या किया, तो चीन ने यहाँ पास एक बहुत बड़ी सड़क बनाना शुरू कर दिया, एक बहुत बड़ी रोड बनाना शुरू कर दिया चीन ने इस इलाके में। और इसी बात को लेकर के भारत ने ऑब्जेक्शन लिया और भारत की बहुत सारी आर्मी भूटान के इस इलाके में पहुँच गई ताकि इस चीज को रोका जा सके। तो भारत को इसके क्या समस्या थी? तो समस्या ये थी साहब कि ये देखिए इतना सा रास्ता, ये इतना सा रास्ता, ये रास्ता आप कह रहे होंगे सर क्या है इस रास्ते में? इंपॉर्टेंट ये है कि आप ध्यान दो कि ये पूरा भारत है और ये भारत के नॉर्थ ईस्ट का इलाका है और भारत को भारत के नॉर्थ ईस्ट के इलाके से ये पतला सा रास्ता जोड़ता है और इस पतले से रास्ते को कहा जाता है सिलीगुड़ी कॉरिडोर। तो अब क्या होगा अगर चीन यहाँ तक आ जाएगा दोस्तों, तो आप सोचिए कभी भी युद्ध हुआ तो वो इस रास्ते को ही खत्म कर देगा। यहाँ पर जो पुल वगैरह बने हुए हैं वो उन्हें टारगेट करेगा। इसकी वजह से भारत का जो संपर्क है वो नॉर्थ ईस्ट वाले इलाके से टूट जाएगा। तो ये भारत के लिए एक सामरिक महत्व का हिस्सा था, स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस का हिस्सा था। और भारत और भूटान के बीच में जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत बढ़िया फ्रेंडशिप है। कभी भी भूटान पर कोई अटैक करेगा इंडिया will help. तो इसी के तहत दोस्तों भूटान जहाँ पर भारत ने इस चीज का विरोध किया था डोकलाम पठार का। तो डोकलाम पठार कहाँ पर है? भूटान की चुंबी वैली के पास ये स्थित है। विरोध क्यों हुआ? क्योंकि भारत के लिए ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस का हिस्सा है, सामरिक महत्व का हिस्सा है और यहाँ से कभी भी भारत के चिकन नेक या सिलीगुड़ी कॉरिडोर को टारगेट किया जा सकता है और पूरे भारत का नॉर्थ ईस्ट इंडिया के साथ संपर्क टूट जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। डोकलाम पठार के बाद जो अगला मुद्दा है उसकी बात करते हैं। अगला है कैलाश मान सरोवर। सभी जानते हैं कि जो कैलाश पर्वत है वो एक धार्मिक महत्व का स्थान है। अब इसकी कहानी को जरा समझिएगा दोस्तों कि जो कैलाश पर्वत है वो भी चीन के तिब्बत वाले इलाके में आता है। तिब्बत वाले इलाके में कैलाश पर्वत स्थित है और हमें यह भी पता होना चाहिए कि कैलाश पर्वत खास तौर पर हिंदू धर्म के लिए एक बहुत ही पवित्र स्थान है, एक बहुत रिलीजियस प्लेस है। हिंदू धर्म में कैलाश पर्वत को भगवान शिव का निवास माना जाता है और भगवान शिव के निवास के अलावा इसे पृथ्वी का स्वर्ग कहा जाता है और इसे पृथ्वी का केंद्र भी माना जाता है कि यहाँ से पृथ्वी को पूरी एनर्जी मिलती है। हिंदू धर्म के अलावा दोस्तों बौद्ध धर्म, ठीक है, एक बॉन रिलीजन है, फिर जैन धर्म, इन सब में भी धार्मिक महत्व है कैलाश मानसरोवर का। ठीक है, तो आपको यहाँ दिखाई देगा, देखो कैलाश पर्वत है और मानसरोवर झील है जो बिल्कुल आसपास है, तो हम इनको मिला करके कैलाश मानसरोवर कहते हैं। तो भारत से हमेशा श्रद्धालु जाते हैं कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने के लिए, पर चीन क्या करता है, चीन हमेशा इसमें अड़ंगे लगाता है। अब कैलाश मानसरोवर जाने के तीन रास्ते हैं। जो सबसे छोटा रास्ता है वो उत्तराखंड से होकर के जाता है और यहाँ पर एक दर्रा है जिसे लिपुलेख पास कहा जाता है, लिपुलेख दर्रा कहा जाता है। तो ये सबसे छोटा और सबसे आसान रास्ता है जो लिपुलेख दर्रे से होकर के जाता है, पर चीन यहाँ पर कई बार मनाही करता है। दूसरा एक बहुत बड़ा रास्ता है जो काठमांडू होकर के जाता है कि पहले नेपाल जाइए, काठमांडू जाइए, काठमांडू से फिर आप मानसरोवर कैलाश के लिए जाइए। और तीसरा रास्ता और भी बड़ा है जो सिक्किम से शुरू होता है। तो सिक्किम में नाथुला पास से होकर के चाहे तिब्बत में एंट्री होगी और फिर यहाँ से आप कैलाश मानसरोवर की यात्रा कर पाएँगे। तो चीन के साथ इसी बात को लेकर के लगातार निगोशिएशन होता है कि इन रास्तों को आसान बनाया जाए और सबसे छोटा जो रास्ता है वो उत्तराखंड के लिपुलेख दर्रे से होकर के जाता है। इस रास्ते को हमेशा खुला रखा जाए ताकि भारत के लोग कैलाश मानसरोवर की यात्रा कर सकें, क्योंकि भारत के लिए ये धार्मिक महत्व का स्थान है, इंडिया के लिए ये रिलीजियस इंपॉर्टेंस का प्लेस है। ठीक है, तो याद रखेंगे कैलाश पर्वत और मानसरोवर झील दोनों ही तिब्बत वाले इलाके में आती हैं। चलिए अगले मुद्दे की बात करते हैं। अगला मुद्दा है गलवान घाटी और पैंगोंग से झील को लेकर के। दोनों की लोकेशन आप देखिए। देखिए साहब, जो गलवान घाटी वाला इलाका है ये गलवान वैली है और यहाँ से एक नदी निकलती है गलवान, जो अल्टीमेटली श्योक नदी में जाकर के मिलती है और श्योक नदी जो अल्टीमेटली इंडस रिवर में जाकर के मिलती है। तो जो गलवान घाटी वाला इलाका है, तो वैसे तो ये पूरा लद्दाख में ही है, लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि उन्नीस सौ बासठ में एक युद्ध हुआ था, तो गलवान घाटी का कुछ हिस्सा अक्साई चिन में आता है और फिलहाल अक्साई चिन पर अवैध कब्जा है चीन का। तो इसी गलवान घाटी में एक लाइन गुजरती है जिसे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। तो इसको लेकर के विवाद हो गया। भारत, चीन के जो सैनिक हैं वो अपनी बाउंड्री को लांघ करके भारत में आ गए और भारत ने इसका विरोध किया। तो गलवान घाटी कहाँ पर है, याद रखेंगे कि अक्साई चिन वाले इलाके में है जो लद्दाख में आता है।
और इसी तरह दोस्तों यहाँ एक खारे पानी की एंडोर्फिक या लैंडलॉक झील है, स्थलबद्ध झील है और इस झील को कहा जाता है पैगोंग सो लेक या पैगोंग झील। और ये भी आप देखिए तो ये भारत का, इसका आधा हिस्सा आप देखिए तो भारत के लद्दाख में आता है और आधा हिस्सा इसका चीन में आता है। यहाँ पर भी चीन ने वही हरकत की कि ये जो लेक है इसके भारत वाले हिस्से पर चीन आ रहा था और इस चीज का विरोध हुआ, तो ये दो प्लेस चर्चा में रहे। तो इन दोनों प्लेसों की लोकेशन आपसे पूछ सकता है, तो गलवान घाटी और पैगोंग लेक दोनों ही लद्दाख वाले इलाके में आते हैं। पैगोंग लेक के बारे में एक और बात याद रखना, ये खारे पानी की स्थलबद्ध झील है, ये एक सॉल्ट वाटर लेक है जो कि लैंडलॉक है और ये चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर है दोस्तों, बहुत ज्यादा ऊंचाई पर स्थित है। तो देखें गलवान घाटी के बारे में अवस्थिति देखें, अक्साई चिन और ये गलवान नदी यहाँ से निकलती है। तो गलवान नदी जैसा कि हमने आपको बताया श्योक नदी में जाकर के मिलती है और श्योक नदी इंडस रिवर में जाके मिल जाती है। पैगोंग सो झील के बारे में भी याद रखिएगा कि ये लद्दाख में स्थित है, चौदह हजार फुट से अधिक ऊंचाई पर बनी हुई लैंडलॉक या इसको एंडोफिक भी कहा जाता है, ठीक है, एंडोर्फिक झील। तो लैंडलॉक या एंडोर्फिक झील अगर पूछा जाए ना कभी इंग्लिश मीडियम में या हिंदी मीडियम में भी कि एंडोर्फिक झील का मतलब क्या होता है, तो ऐसी झील जो चारों तरफ से स्थल से घिरी होती है एंडोर्फिक झील कहलाती है। खारे पानी की झील है, ये भी मैंने आपको बता दिया और विवाद भी हमने आपको समझा दिया कि विवाद इस चीज को लेकर के क्या है। चीन क्लेम कर रहा था कि ये पूरी झील चीन वाले हिस्से में आती है, क्लियरली विजिबल है कि आधा हिस्सा चीन में है और आधा हिस्सा भारत में आता है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारे छह विवाद हो गए जो हमने भारत और चीन के बीच में देख लिए। उम्मीद करता हूं अब तक समझ में आ रहा होगा। हमने पहले युद्ध डिस्कस किया 62 का, देखा कि उसके द्वारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बनाई गई। ब्रह्मपुत्र रिवर का डिस्प्यूट डिस्कस किया कि उस पर चार बांध बना रहा है चीन, उससे भारत को इशू हो सकता है। फिर हमने अभी पैगोंग झील का इशू डिस्कस किया, गलवान वैली का इशू डिस्कस किया, ठीक है। इसके अलावा हमने कैलाश मानसरोवर का इशू डिस्कस किया कि कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने नहीं दी जा रही है, रोका जा रहा है यात्रा करने से। तो ये हमने कुछ बड़े इशू अब तक समझे हैं भारत और चीन के बीच में। आगे बढ़ते हैं, अगला है अरुणाचल विवाद। अब अरुणाचल विवाद क्या है समझें। ये हम सभी जानते हैं कि अरुणाचल प्रदेश शुरुआत से भारत का इंटीग्रल पार्ट है।
लेकिन चीन हमेशा से अरुणाचल प्रदेश पर अपना क्लेम करता है और चीन का कहना है कि अरुणाचल हमारा भाग है। और कई बार चीन ऐसे मैप इशू करता है जिसमें कई बार उसने पूरे अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बता दिया कि पूरा का पूरा अरुणाचल हमारा पार्ट है, which is completely wrong. अब चीन क्या कर रहा है कि भाई साहब अरुणाचल पर तो कब्जा नहीं कर सकते, तो चीन क्या कर रहा है, अरुणाचल के आजू बाजू में जो उसकी बाउंड्री है जो लगती है, तो चीन वहां पर गांव बसा रहा है। एग्जाम्पल देखिए, ये अगस्त 2019 की पिक्चर है और ये 2020 की पिक्चर है। ये पूरा इलाका खाली है, यहाँ जंगल वगैरह लगे हुए हैं जो आप देख सकते हैं। लेकिन अब यहाँ देखिए तो इतने सारी बस्तियां उसने बसा दी हैं, इतने सारे गांव उसने बसा दिए हैं, और भी लोगों को वो यहाँ लेकर के आ रहा है, गांव बसा रहा है। क्या स्ट्रेटेजिक है ये नहीं लगता, लेकिन डेफिनेटली कुछ तो चल रहा है, क्योंकि यहां पर इतना सारा एस्टेब्लिशमेंट चीन कर रहा है। तो याद रखेंगे दोस्तों कि हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में बुमला दर्रे से पांच किलोमीटर की दूरी पर चीन द्वारा तीन गांव का निर्माण किया गया है दोस्तों। नवंबर 2020 तक की सैटेलाइट इमेज दिखाती है कि अरुणाचल प्रदेश के सुबनसिरी जिले में तिशारू चू नदी के तट पर एक पूर्ण विकसित गांव का निर्माण किया गया है। चीन पूरे अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बताता आया है, जो ऑब्वियसली बात है नहीं है, हम सभी जानते हैं। पर चीन ये हरकतें कर रहा है। वहां देखिए वो डैम बना दे रहा है, डोकलाम पठार के पास रोड बना रहा है, ये सारे विवाद, ये सारे डिस्प्यूट क्रिएट होते हैं। चलिए इसके बाद आखिरी मुद्दे की चर्चा करते हैं, which is one belt one road initiative. और इसी का एक हिस्सा है दोस्तों जहां से ये विवाद निकल के आता है, चीन Pakistan economic corridor, CPEC या सीपीईसी। चलो चर्चा करते हैं। पहले समझते हैं कि ये one belt one road initiative क्या है। तो एक लाइन में अगर इसे डिफाइन करना है तो ये चीन के द्वारा बनाई गई एक संपर्क योजना है, चाइना के द्वारा प्रपोज किया गया एक कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है। देखो चीन का मानना यह है कि हम सभी जानते हैं कि प्राचीन इतिहास में, एंशिएंट हिस्ट्री में एक सिल्क रूट हुआ करता था, रेशम मार्ग हुआ करता था, और ये सिल्क रूट पूरे एशिया महाद्वीप को यूरोप से कनेक्ट कर देता था। इस तरीके से चीन को पूरे देशों के साथ जोड़ा करता था स्थल मार्ग के द्वारा, लैंड रूट के द्वारा। अब चीन के जो राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, उन्होंने इसी को रिवाइव करने का सोचा। उनके दिमाग में ये प्लान आया कि हम दोबारा से सिल्क रूट बनाते हैं, लेकिन अब हम इसे बड़े पैमाने पर बनाएंगे। चीन का उद्देश्य यह है कि चीन को एशिया, पूरे एशिया, यूरोप और अफ्रीका के साथ, इन तीन महाद्वीपों को चीन के साथ सड़क मार्ग और रेल मार्ग के द्वारा जोड़ना, सड़क मार्ग, रेल मार्ग और जल मार्ग के द्वारा जोड़ना, इन तीनों महाद्वीपों को चीन से कनेक्ट करना। देखिए चीन क्या करेगा, तो जहां जहां पर उसे रोड दिखेगा तो वहां वहां वो रोड बनाएगा। ये आपको रोड दिखाई दे रही है, कहीं कहीं पर वो ट्रेन बनाएगा, और जहां ट्रेन नहीं है वहां वो बंदरगाह बनाएगा और बंदरगाहों का उपयोग करके वो सभी को जल के माध्यम से जोड़ेगा। तो सर इस चीज का फायदा है, ये तो अच्छी बात है सर, पूरे महाद्वीप आपस में जुड़ेंगे, देश जुड़ेंगे, ये तो बहुत बढ़िया बात है। नहीं, ये अच्छी बात तब होती जब इससे सभी को फायदा मिलता। देखो हम सभी जानते हैं कि चीन के पास एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और यहां से जैसे ही चीन सभी से जुड़ जाएगा उसके उत्पाद बहुत आसानी से दूसरे देशों में पहुंचना शुरू हो जाएंगे और चीन का एक्सट्रीम प्रॉफिट होगा, लेकिन दूसरे देशों का इसमें बहुत नुकसान होगा दोस्तों। इसका एक एग्जाम्पल हमें देखने मिला हम्बनटोटा पोर्ट, किस तरीके से वो अपने प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा रहा है। और अगर ये योजना सफल हो जाती है तो दुनिया की 70% जनसंख्या और 75% एनर्जी रिसोर्सेज तक चीन की पकड़ बन जाएगी। तो अब सवाल आया कि सर भारत इस चीज का विरोध क्यों कर रहा है, इंडिया इस चीज का अपोज क्यों कर रहा है? ठीक है, तो भारत, देखिए पहले तो भारत का मैप सही किया जाए। ठीक है, इंडिया इस चीज का अपोज क्यों कर रहा है ये बात आप समझिए। भारत इसलिए विरोध कर रहा है कि यहां पर दोस्तों जो चीन है वो इसका एक रास्ता पाक इस वाले इलाके से ले जा रहा है जिसे हम पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, और पाकिस्तान ने इलीगल तरीके से इसे ऑक्यूपाई किया है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो एक रास्ता इसका पीओके से होकर जाएगा, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर जाएगा, और इसे कहा गया है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। और ये रास्ता यहां पर आप जानते हैं कि एक बंदरगाह है ग्वादर बंदरगाह, उससे कनेक्ट करेगा। तो भारत की आपत्ति यह है कि भारत की परमिशन के बिना, इंडिया की परमिशन के बिना दोस्तों कैसे आप इस इलाके से कोई रोड बना सकते हो, ये वाले इलाके से, यहां से वो रास्ता होकर के जा रहा है। तो भारत का यही कहना है कि भारत की परमिशन के बिना आपने भारत के एक हिस्से पर कैसे रोड बना दी। और अगर भारत उबोर को मान लेगा तो इसका मतलब आप सी पैक को भी मान रहे हो, इसका मतलब आपने मान लिया कि ये हिस्सा आपका नहीं है। यही विरोध है one belt one road initiative को लेकर के भारत का, कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से जाता है, जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से जाता है, उसे भारत की अनुमति के बिना बनाया गया है। तो इस तरह दोस्तों भारत और चीन के बीच में ये कुछ बड़े-बड़े विवाद हैं जिनकी चर्चा हमने आपके साथ कर ली। चाइना के साथ वॉर हुआ, इससे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल आया। ब्रह्मपुत्र रिवर पर चार डैम बना रहा है। डोकलाम पठार जो भूटान की चुंबी घाटी में स्थित है, वहाँ से सिलीगुड़ी कॉरिडोर पर अटैक करने की कोशिश करता तो उस चीज को रोका गया। कैलाश मानसरोवर जो कि कैलाश पर्वत और मानसरोवर झील तिब्बत वाले इलाके में आते हैं, भारत हिंदू धर्म के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो लिपुलेख दर्रे से सबसे छोटा रास्ता है, लेकिन उसे रोका जाता है। गलवान घाटी और पैंगोंग त्सो लेक दोनों ही लद्दाख में आते हैं, चाइना इस पर क्लेम करता है। One belt one road initiative, इसका एक रास्ता China Pakistan economic corridor PoK से होकर के जाता है और उसमें भारत की अनुमति नहीं मांगी गई। और अरुणाचल प्रदेश को हमेशा चाइना क्लेम करता है कि वो इसका हिस्सा है और अरुणाचल के पास उसने तीन गाँवों का विकास किया है जो चीन की आक्रामक नीति को दिखा रहा है। तो ये है दोस्तों एक और मुद्दा, भारत और चीन की सीमा और उसके बीच में आने वाले विवाद। चलिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों और हम भारत और पाकिस्तान की सीमा की अब चर्चा करेंगे। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कौन सी बाउंड्री है और क्या-क्या विवाद हैं, इस चीज की चर्चा अब हमें करना है। तो देखो, जैसा कि हम ऑलरेडी जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में 3323 किलोमीटर लंबी बाउंड्री है, माफ कीजिए तैंतीस सौ तेईस, तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर लंबी बाउंड्री है जो भारत और पाकिस्तान शेयर करते हैं। तीसरे नंबर पर आती है, सबसे ज्यादा बाउंड्री बांग्लादेश के साथ है, चालीस छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री। फिर चाइना आता है, तैतीस अड़तालीस किलोमीटर की बाउंड्री। एक मिनट, एक मिनट इसका चेक कर लूं कितना किलोमीटर है। अच्छा है, पढ़ा नहीं रहा था मैं। चलिए दोस्तों, तो अब हम भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा को डिस्कस करते हैं और जानेंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन-कौन से विवाद हैं। हम जानते हैं कि भर भर के विवाद हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में, और हर जगह आप एक चीज देखो कि कहीं पर भी भारत की एक भी गलती नहीं है दोस्तों। There is not even a single mistake of India. ठीक है, सारी चीजें आपको दिखाई देंगी कि सारी चीजें भारत के ऊपर इंपोज की जा रही हैं और भारत ने कहीं पर भी खुद से अग्रेसिव कदम नहीं उठाया। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में, जैसा कि हमने कल की क्लास में डिस्कस किया था दोस्तों, कि भारत और पाकिस्तान तैंतीस सौ तेईस, ठीक है, तैतीस सौ तेईस किलोमीटर लंबी सीमा शेयर करते हैं। और अगर हम क्रम की बात करें तो भारत सबसे ज्यादा बाउंड्री बांग्लादेश के साथ शेयर करता है, चालीस सौ छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री। फिर दूसरे नंबर पर भारत चाइना के साथ बहुत बड़ी बाउंड्री शेयर करता है, चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है। और तीसरे नंबर पर आता है दोस्तों पाकिस्तान, जिसके साथ इंडिया तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है। हम ये भी जानते हैं कि भारत के तीन राज्य, इंडिया के तीन स्टेट और भारत के दो केंद्र शासित प्रदेश सीमा बनाते हैं। तीन राज्यों में कौन-कौन आता है? तो शुरुआत होती है गुजरात के साथ। गुजरात से थोड़ा ऊपर जाएँगे तो राजस्थान, जो सबसे बड़ी अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है, और राजस्थान के बाद आता है पंजाब, ठीक है। और दो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे पहले आएगा जम्मू एवं कश्मीर, और जम्मू कश्मीर के थोड़ा ऊपर जाने पर लद्दाख। तो भारत के तीन राज्य हैं और दो केंद्र शासित प्रदेश हैं जो पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हैं। अब ये भी समझना जरूरी है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा को क्या कहा जाता है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच की बाउंड्री को क्या कहा जाता है। तो देखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत और पाकिस्तान के विभाजन की बात कही जा रही थी, तब ब्रिटेन के एक व्यक्ति थे सिरिल, सिरिल रेडक्लिफ, ठीक है। तो सिरिल रेडक्लिफ ने यह डिसाइड किया कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा कैसे बनाई जाएगी। तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो ऑफिशियल इंटरनेशनल बॉर्डर है, जो औपचारिक सीमा है, उसे रेडक्लिफ बाउंड्री या रेडक्लिफ लाइन के नाम से जाना जाता है, जो उन्नीस सौ सैंतालीस में सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा बनाई गई थी। लेकिन क्या हुआ दोस्तों, जैसे ही पाकिस्तान का गठन हुआ तो सैंतालीस अड़तालीस में पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण कर दिया और भारत पर आक्रमण करके जो जम्मू कश्मीर वाला इलाका है उसके एक हिस्से पर अवैध कब्जा कर लिया, इलीगल तरीके से उसे ऑक्यूपाई कर लिया, और इस इलाके को हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के नाम से जानते हैं। फिर भारत में एक समझौता किया गया 1974 में, जिसे शिमला समझौता कहा गया है, और एक युद्ध विराम रेखा बनाई गई और उस युद्ध विराम रेखा को पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर और भारत के जम्मू कश्मीर के बीच में बनाया गया, और इस रेखा को नाम दिया गया है दोस्तों लाइन ऑफ कंट्रोल, LOC।
हम कहते हैं। ये युद्ध विराम रेखा है, ये ऑफिशियल रेखा नहीं है, इसे भारत अपनी ऑफिशियल बाउंड्री नहीं मानता, ये सिर्फ एक टेम्पररी रेखा है जो सीज फायर लाइन के रूप में बनाई गई है। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर कोई आपसे पूछे ऑफिशियल बाउंड्री कौन सी है, तो जवाब होगा कि सर रेडक्लिफ सीमा भारत और पाकिस्तान के बीच की ऑफिशियल सीमा है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि एलओसी किसके बीच में है, तो ये भी आप याद रखिएगा कि एलओसी भी भारत और पाकिस्तान के बीच में आती है। ठीक है, चलिए अब हमें यह समझना है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन-कौन से मुद्दे हैं, कौन-कौन से इशू हैं। तो बहुत सारे इशू हैं, लेकिन उनमें से ये 6-7 मुद्दे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। जैसे सबसे पहला इशू है पीओके अर्थात पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर। दूसरा, भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुए हैं, तो 4 युद्ध हुए हैं, तो वो कब हुए हैं उनकी चर्चा हम करेंगे। सर क्रीक का एक विवाद है, कच्छ के रण को लेकर के एक विवाद रहा, सियाचिन ग्लेशियर को लेकर के बहुत बड़ा इशू क्रिएट हुआ था, सिंधु जल समझौता, इंडस वाटर ट्रिटी और उरी तथा पुलवामा हमला, ये कुछ प्रमुख विवाद हैं जो भारत और पाकिस्तान के बीच में है। उसके अलावा मुंबई का जो अटैक हुआ था वो भी एक बहुत, अ, बहुत ही बड़ा विवाद है जिसको लेकर के अब तक पाकिस्तान ने एक्शन नहीं लिया है। भारत ने बहुत सारे सबूत दिए थे कि मुंबई में जो अटैक हुआ, जो आतंकवादी आए वो पाकिस्तान से ही आए थे, पर स्टिल पाकिस्तान के द्वारा एक्शन नहीं लिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब एक-एक करके इन विवादों का अध्ययन करते हैं, एक-एक करके इन इश्यूज को पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहला मुद्दा है दोस्तों पाक अधिकृत कश्मीर या पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का। तो जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि 1947 में, 1947 में भारत और पाकिस्तान के बीच में एक युद्ध हुआ और उस युद्ध के द्वारा जम्मू कश्मीर के जो, अ, पश्चिमी इलाका है, वेस्टर्न पार्ट है, उस पर पाकिस्तान ने अवैध कब्जा कर लिया, उस पर इलीगल तरीके से उसे ऑक्यूपाई कर लिया। और ये इलाका जो पाकिस्तान ने अवैध तरीके से कब्जा किया, ध्यान दीजिएगा इस मैप पर कि यहां से लेकर के इस इतने बड़े इलाके पर पाकिस्तान ने अवैध कब्जा कर लिया, पाकिस्तान ने इसे इलीगल तरीके से ऑक्यूपाई कर लिया और इस इलाके को हम पाक अधिकृत कश्मीर कहते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं।
बाद में पाकिस्तान ने इसे दो भागों में डिवाइड कर दिया दोस्तों। ये वाला जो हिस्सा है, इतना पार्ट ध्यान दीजिएगा, ये जो इतना हिस्सा है इसे वो कहता है आजाद कश्मीर। ये आजाद कश्मीर का हिस्सा है और इस हिस्से को उसने नाम दिया है गिलगिट और बाल्टिस्तान। और आजाद कश्मीर की राजधानी उसने मुजफ्फराबाद को बनाया है और जो मुजफ्फराबाद है दोस्तों वो झेलम की एक सहायक नदी है और जिसका नाम है नीलम। बेसिकली नीलम एक नाम है जो झेलम की सहायक नदी किशन गंगा, हम भारत में नीलम को किशन गंगा के नाम से जानते हैं और जैसे ही किशन गंगा पीओके वाले इलाके में पहुंचती है और आगे जाती है तो उसे नीलम के नाम से बुलाया जाता है। तो झेलम की सहायक नदी किशन गंगा के पास मुजफ्फराबाद को उसने आजाद कश्मीर की राजधानी बनाया है और इस पूरे हिस्से को पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। पर रिमेंबर, ये आजाद कश्मीर नहीं है। जब भी आप मेंशन करें, बात करें, लिखें, always remember this is Pakistan occupied Kashmir. अब ये पीओके के बारे में दो तीन बातें हमें पता चल गई। जैसे पहली बात हमें पता चलती है कि 1947 में एक वॉर हुआ था और 1947 के वॉर के द्वारा इस इलाके पर कब्जा किया गया पाकिस्तान के द्वारा। दूसरा हमें यह भी पता पड़ा कि फिर यहाँ पर एक समझौता हुआ और एक बाउंड्री बनाई गई जिसे लाइन ऑफ कंट्रोल कहा जाता है, एलओसी के नाम से जाना जाता है। तीसरी बात इसमें यह याद रखना है दोस्तों कि ये इलाका जो इतना इलाका आप देख रहे हैं ये भी पाकिस्तान ने अवैध तरीके से कब्जा किया था, लेकिन पाकिस्तान ने इस इलाके को उन्नीस में 1963 में ये इलाका जो शक्सगाम घाटी कहलाता है वो चीन को गिफ्ट के रूप में दे दिया। और यहीं पर है दोस्तों सियाचिन ग्लेशियर, और सियाचिन ग्लेशियर पर भारत का अधिकार है। और ये जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का इलाका है, यहीं पर भारत की सबसे ऊंची चोटी, इंडिया की हाईएस्ट पीक आती है और जिसका नाम है गॉडविन ऑस्टिन या K2। तो ये भी आपको याद रखना है कि K2 कहां पर आती है, तो इसी इलाके में आती है K2, which is the highest peak of India. आगे बढ़ते हैं, कुछ और मुद्दों की बात करते हैं। तो ये भी मैंने आपको बताया, शक्सगाम घाटी दे दिया गया। भारत की संसद ने उन्नीस सौ चौरानवे में एक प्रस्ताव पारित किया था कि पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान ये सभी जम्मू कश्मीर के अभिन्न हिस्से हैं। ठीक है, तो ये पीओके के बारे में कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है। प्रश्न यही पूछा जाता है कि पीओके पर कब, पीओके कब एक्चुअल एग्जिस्टेंस में आया, तो उन्नीस सौ सैंतालीस के युद्ध के बाद एग्जिस्टेंस में आया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो विवाद है वो भारत और पाकिस्तान के युद्ध। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में अब तक चार युद्ध हुए हैं दोस्तों। पहला युद्ध उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था और इसी के आधार पर पाकिस्तान ने पीओके लिया या फिर उस पर कब्जा कर लिया कश्मीर के हिस्से पर, और फिर एलओसी का निर्धारण किया गया।
अगला है 1965, तो 1965 में भी भारत और पाकिस्तान के बीच में एक युद्ध हुआ और ऑपरेशन जिब्राल्टर हुआ दोस्तों। और ऑपरेशन जिब्राल्टर याद रखिएगा कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये दुनिया का सबसे बड़ा टैंक युद्ध है। Operation Gibraltar world's largest tank war after the world war second. बहुत सारी भारत की वीरता की कहानियाँ हैं जो ऑपरेशन जिब्राल्टर से जुड़ी हुई हैं। हमारे पास बहुत अच्छे टैंक्स नहीं थे, बट then to हमने पाकिस्तान की आर्मी को डिफीट किया था। पढ़िएगा, वीडियोस देखिएगा ऑपरेशन जिब्राल्टर के बारे में, आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगा और बहुत प्राउड फील होगा दोस्तों। तो ऑपरेशन जिब्राल्टर याद रखिए जो 1965 में हुआ था युद्ध में। प्रश्न पूछा भी गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया का सबसे बड़ा टैंक ऑपरेशन कौन सा था? वो ऑपरेशन जिब्राल्टर था जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ। फिर 1971 में ये कहानी मैं आपको बता ही चुका हूं, मुक्ति वाहिनी, और इसके द्वारा बांग्लादेश का गठन हुआ, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ बांग्लादेश या फाउंडेशन ऑफ बांग्लादेश। और फिर हुआ दोस्तों 1999 में कारगिल युद्ध, और कारगिल युद्ध में भारत ने एक ऑपरेशन चलाया था जिसे ऑपरेशन विजय कहा जाता है। हाल ही में एक फिल्म आई है मेजर, ठीक है दोस्तों, तो मेजर फिल्म में आप जानते हैं कि भारत के वीर शहीद कैप्टन संदीप उन्नीकृष्णन के ऊपर बनाई गई एक फिल्म है। आप जानते हैं कि उन्होंने अपना बलिदान दिया था जब भारत में मुंबई में 2008 का हमला हुआ था। देखिएगा फिल्म, बहुत अच्छी फिल्म है दोस्तों। तो जो मेजर संदीप हैं उन्होंने ऑपरेशन विजय में भी भाग लिया था, यहाँ पर भी उनका योगदान था दोस्तों। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है। फिल्म भी देखिएगा, उनके बारे में जानकारी लीजिएगा, आगे प्रश्न भी आ सकता है, तो ध्यान से इन चीजों को पढ़िए। और उससे भी इंपॉर्टेंट क्या है, ये बहुत प्राउड मोमेंट होते हैं, आपको पता चलता है कि एक कंट्री जब होती है ना तो उसके लिए कितने लोग सेक्रीफाइस करते हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं। इसीलिए ऐसी फिल्मों को देखना चाहिए और अप्रिशिएट करना चाहिए। एक और बहुत अच्छी फिल्म है रॉकेटरी, जरूर समय निकालिए, देखिए इस फिल्म को, आपको पता पड़ेगा कि कैसे साजिश की जाती है और देश के बहुत बड़े वैज्ञानिक को झूठे आरोप में फंसाया गया। ये बहुत इंस्पायरिंग मूवी है जो आपको बहुत सारी बातें बताती है। ठीक है, अगला दोस्तों हम डिस्कस करेंगे, जो अगला है वो है सर क्रीक विवाद। इस टॉपिक को थोड़ा समझना पड़ेगा, ध्यान दीजिए। पहले यहाँ पर एक शब्द को समझें, एक शब्द है क्रीक, ठीक है, एक वर्ड है क्रीक। तो इसका मतलब क्या होता है? देखो, ऐसा माने कि मान लीजिए कि ये कोई स्थलीय भाग है, ठीक है, ये स्थल है, पूरा स्थल है, और यहाँ पर दोस्तों क्या है, को थोड़ा मोटा कर देते हैं।
ये पूरा एक स्थलीय भाग है। और यहाँ पर क्या है तो हम सभी जानते हैं कि साहब यहाँ पर समुद्र है, ठीक है, समुद्र ही होता है। अब क्या होता है कि जब समुद्र का एक हिस्सा, समुद्र का कोई भी हिस्सा दोस्तों इस तरीके से स्थल में घुस आए, ठीक है, ये देखिए समुद्र का एक हिस्सा जो है वो स्थल में घुस गया इस तरीके से, तो ये समुद्र का किसी स्थल में घुसा हुआ हिस्सा, इस हिस्से को हम क्रीक के नाम से जानते हैं। और जब दोस्तों कोई स्थलीय भाग, ये देखिए यहाँ पर समुद्र है, ये पूरा ओशन है, देखिए यहाँ पर ये पूरा ओशन है, तो जब कोई स्थल का भाग समुद्र में बाहर की ओर आ जाता है तो इस हिस्से को हम अंतरीप के नाम से जानते हैं या इस हिस्से को हम केप के नाम से जानते हैं दोस्तों। जब स्थल का कोई हिस्सा समुद्र में बाहर की ओर निकला हो और जब समुद्र का कोई हिस्सा स्थल की ओर घुस जाए तो उसे हम क्रीक के नाम से जानते हैं। अब दोस्तों सर क्रीक, सर क्रीक नाम दिया गया, क्रीक एक स्थल आकृति है, क्रीक एक लैंड फॉर्म है दोस्तों, याद रखिएगा। तो सर क्रीक जो है ये कहां पर है, तो देखें यहां पर अरब सागर है, अरब सागर। तो अरब सागर में देखिए, ये देख रहे हैं आप, ये इस वाले इस वाले डायग्राम में देखो और अच्छे से, यहां पर देखो ये समुद्र का हिस्सा स्थल के अंदर घुसा हुआ है, तो ये सब क्रीक कहलाते हैं। तो यहां पर दोस्तों अरब सागर है और यहां पर देखिए एक आपको दिखाई देगा सर क्रीक, ये जो हिस्सा है ना भारत और ये पाकिस्तान है, ये भारत है, और यहां पर दोस्तों जो हिस्सा है उसे सर क्रीक कहा जाता है। तो इसको लेकर के विवाद चलता रहा, पाकिस्तान इस पर अपना क्लेम करता रहा, पाकिस्तान का क्लेम रहा कि यह हमारा हिस्सा है, अल्टीमेटली फैसला हुआ कि इंडिया का हिस्सा है दोस्तों ये। और यहीं पर आप देखिए एक कोरी क्रीक भी है, ठीक है, जो कच्छ की खाड़ी के पास स्थित है अरब सागर में। तो क्रीक याद रखिएगा कि महासागर का स्थल में घुसा हुआ संकीर्ण जलीय भाग, a narrow piece of water where the sea flows into the land. अब इसका महत्व क्या है, तो 96 स्क्वायर किलोमीटर का ये इलाका है सर क्रीक का। यहाँ पर पेट्रोलियम पाया जाता है, फिश प्रोडक्शन होता है और इसी चीज को लेकर के यहाँ विवाद की स्थिति बनी हुई है। तो प्रश्न पूछा भी गया है कि सर क्रीक का विवाद किन दो देशों के बीच में है, तो सर क्रीक का विवाद दोस्तों याद रखेंगे भारत और पाकिस्तान के बीच में है। कहां पर है सर क्रीक?
तो सर क्रीक जो है वो गुजरात वाले इलाके में आप देखिए, गुजरात और ये पाकिस्तान यहाँ पर इस सीमा पर दिखाई देगा, अरब सागर का ये हिस्सा है, ठीक है। फिश प्रोडक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है और क्रीक का मतलब भी बता दीजिए, कोरी क्रीक पूरी तरीके से इंडिया में है जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला मुद्दा सर क्रीक के ऊपर एक इलाका है कच्छ का रण या रन ऑफ कच्छ। हम सभी जानते हैं कि रन ऑफ कच्छ गुजरात में स्थित है दोस्तों और बहुत फेमस एक टूरिस्ट प्लेस भी है और इसमें मैप में भी आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। तो ये गुजरात में एक जिला है कच्छ जिला, कच्छ डिस्ट्रिक्ट। और कच्छ जिले के बारे में हमने पढ़ा था कि ये क्षेत्रफल के हिसाब से, एरिया के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा जिला है, इंडिया का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। और यहीं पर दोस्तों फैला हुआ है कच्छ का रण या रन ऑफ कच्छ। ये पूरा एक नमकीन और दलदली इलाका है, ये पूरा एक मार्शलैंड है और बहुत सॉल्टी। और यहाँ पर आप जानते हैं कि नमक का उत्पादन किया जाता है, सॉल्ट प्रोडक्शन किया जाता है। तो इस इलाके पर 1965 में, 1965 में पाकिस्तान ने सडनली अटैक कर दिया और इसके बहुत बड़े हिस्से पर क्लेम करने लगा। फिर ये केस इंटरनेशनल कोर्ट पहुंचा और अंतरराष्ट्रीय कोर्ट ने 1968 में ये डिसीजन दिया कि कच्छ के रण का जो 90% हिस्सा है वो भारत का है, इंडिया का है, और सिर्फ 10% हिस्से पर पाकिस्तान का अधिकार है। तो इसे रिजॉल्व कर लिया गया जो विवाद हुआ था कच्छ के रण को लेकर के। और यहां पर देख रहे हैं आप इस इलाके में यहीं पर है दोस्तों क्रीक, अर्थात सर क्रीक वाला मुद्दा। तो कच्छ का रण भी याद रखिएगा कि ये गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। 1965 में पाकिस्तान ने इस पे अटैक कर दिया और अटैक करके कहा कि ये हमारा हिस्सा है। और फिर 1968 में विवाद सुलझा, भारत का 90% कच्छ पर अधिकार है और 10% इलाका जो है वो पाकिस्तान का है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला विवाद सियाचिन ग्लेशियर को लेकर के है। तो सियाचिन ग्लेशियर के बारे में दो तीन बातें समझें। अभी हम हिमालय के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों अगली कुछ क्लासों में। तो हिमालय पर्वत का एक हिस्सा है ट्रांस हिमालय, बिल्कुल सबसे उत्तर की ओर ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय में एक पर्वत श्रृंखला है बहुत बड़ी, काराकोरम पर्वत श्रृंखला। काराकोरम रेंज में भी एक साल्टेरो रेंज है, ठीक है, साल्टेरो रेंज। और इसी काराकोरम श्रृंखला में स्थित है सियाचिन ग्लेशियर।
सियाचिन ग्लेशियर, जिस पर भारत का अधिकार है, जिस पर इंडिया का अधिकार है। सियाचिन ग्लेशियर के बारे में कुछ बातें याद रखिएगा दोस्तों कि ये लगभग इक्यावन सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, मतलब बहुत ऊंचाई पर स्थित है। एक बात ये भी याद रखिएगा कि इसे दुनिया का तीसरा ध्रुव कहा जाता है, इसे इंडिया दुनिया का थर्ड पोल कहा जाता है, क्योंकि ध्रुवों को छोड़कर के अगर आप उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को छोड़ दें तो इतनी बर्फ कहीं नहीं पाई जाती जितनी ज्यादा सियाचिन ग्लेशियर पर पाई जाती है। अब सियाचिन ग्लेशियर के बारे में यह डिसाइड किया गया था कि इस पर हम सेना नहीं रखेंगे। भारत और पाकिस्तान के बीच में पीस अग्रीमेंट था, क्योंकि बहुत ही कठिन इलाका है, यहाँ पर सैनिकों का रह पाना ही एक बहुत बड़ा टास्क है, एक्सट्रीम टास्क है। और डिसाइड किया गया कि यहाँ हम आर्मी नहीं रखेंगे, पर पाकिस्तान ने यहाँ भी अपनी नापाक हरकत की। पाकिस्तान ने हरकत ये की दोस्तों कि पाकिस्तान ने इस हिस्से पर कब्जा करने के लिए आर्मी भेज दी, और जब भारत को पता पड़ा तो 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में भारत की आर्मी के द्वारा ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया, और इस ऑपरेशन मेघदूत के द्वारा फाइनली वापस से सियाचिन को भारत में मिलाया गया। एक और बात याद रखना कि यही सॉल्टेरो रेंज के पास एक नदी निकलती है जिसे नुब्रा नदी कहा जाता है, और नुब्रा नदी जाकर के श्योक नदी में मिलती है, और श्योक नदी जाकर के सिंधु नदी या इंडस रिवर में जाकर के मिलती है दोस्तों। तो ये कुछ बातें हैं जो सियाचिन ग्लेशियर वाले मुद्दे से जुड़ी हुई हैं। एक बार देख लो चीजों को तो क्लियर हो जाएँगी। देखिए तो कहां पर है, तो आप बताएंगे कि लद्दाख में है। लद्दाख में अगर हिमालय की बात करेंगे तो ट्रांस हिमालय की ऊंचाई, माफ कीजिए इक्यावन सौ नहीं सत्तावन सौ मीटर ऊंचाई है, बहत्तर किलोमीटर की लंबाई है और दो से तीन किलोमीटर की चौड़ाई है। ये इलाका है जो पहले भी हमने आपको दिखाया है। ये देखिए, ये सियाचिन का हिस्सा है, देख रहे हैं, दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल है, वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटलफील्ड है। पहले नहीं था, लेकिन जब 1984 में पाकिस्तान ने इस पर हमला किया, फिर भारत ने ऑपरेशन मेघदूत चलाया, तब यह दुनिया का सब सर्वोच्च युद्ध क्षेत्र बन गया, हाईएस्ट बैटलफील्ड बन गया सियाचिन। ठीक है, देखिए यहां पर लिखा भी हुआ है कि भारतीय सेना ने 13 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन मेघदूत चलाया और सियाचिन को मिलाया। ठीक है, दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल है। यहाँ पर जैसा हमने बताया कि काराकोरम में साल्टेरो श्रेणी है, वहां से नुब्रा नदी निकलती है, ये जाकर के श्योक नदी में मिलती है और जो जाकर के सिंधु नदी में मिलती है, इंडस रिवर में जाकर के मिलती है। ठीक है, चलिए अब हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे को डिस्कस करना है और इस मुद्दे का नाम है दोस्तों सिंधु जल समझौता, इंडस वाटर ट्रीटी। दुनिया का सबसे उदार जल समझौता इसे माना गया है, जो विश्व बैंक की आ, कह सकते हैं कि विश्व बैंक की मीडिएशन से हुआ था। ठीक है, दुनिया का सबसे उदार जल समझौता है सिंधु जल समझौता। कैसे हुआ, क्या विवाद हैं, ये सारे टॉपिक को डिस्कस करेंगे। पहले आप ये समझिए कि सिंधु जल समझौता इसे क्यों कहा जाता है। देखो दोस्तों, दो शब्द होते हैं, एक शब्द होता है नदी, रिवर, और एक शब्द होता है नदी तंत्र, रिवर सिस्टम। देखो जैसे मान लो हम बात करेंगे गंगा, तो गंगा एक नदी है दोस्तों, लेकिन गंगा में आकर के बहुत सारी नदियाँ मिलती हैं, बहुत सारी रिवर गंगा को ज्वाइंट करती हैं। तो इस पूरे हिस्से को अब हम कहेंगे गंगा नदी तंत्र, गंगा रिवर सिस्टम। तो ये नदी और नदी तंत्र के अंतर को हमेशा याद करना। जब एक नदी और नदी की सहायक नदियों को मिलाकर के हम बनाते हैं दोस्तों नदी तंत्र। तो ऐसे ही भारत के बिल्कुल उत्तरी भाग में, इंडिया के नॉर्थ इलाके में एक नदी तंत्र है और इसे कहा जाता है इंडस रिवर सिस्टम, अर्थात सिंधु नदी तंत्र। तो इसकी प्रमुख नदी कौन सी है? तो प्रमुख नदी तो साहब इसकी सिंधु है, जो इसकी मेन रिवर है वो इंडस है। और सिंधु रिवर की या इंडस रिवर की प्रमुख सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? तो इसमें पाँच सहायक नदियाँ निकल करके आएँगी। एक नदी है दोस्तों झेलम, फिर एक नदी दिखाई देगी चेनाब, फिर एक नदी है ब्यास, फिर एक नदी है रावी और एक नदी है सतलज। तो ये छह नदियाँ मिलकर के बनाती हैं इंडस रिवर सिस्टम, सिंधु नदी तंत्र। अब अगर आप इन सभी नदियों को देखें, इंडस रिवर सिस्टम को देखें, तो इन नदियों का ओरिजिन होता है तिब्बत वाले इलाके में। देखिए यहाँ पर, और ये नदियाँ भारत के साथ-साथ पाकिस्तान भी जाती हैं, मतलब भारत में भी ओरिजिन हो रहा है। झेलम का ओरिजिन भारत में है, चेनाब का ओरिजिन भारत में है, व्यास का ओरिजिन भारत में है, इंडस और सतलज का ओरिजिन, जो झेलम भी ओरिजिन भारत में, ठीक है। पर ये नदियाँ भारत के अलावा पाकिस्तान में भी जाती हैं, मतलब ये अंतरराष्ट्रीय नदियाँ हैं, मतलब ये इंटरनेशनल रिवर है। तो पाकिस्तान की लगातार ये मांग रही कि देखिए इस मुद्दे को सुलझाइए और बताइए कि भारत और हमारे बीच में पानी का विभाजन कैसे होगा, हमारे बीच में वाटर को हम कैसे डिवाइड करेंगे। तो ये मुद्दा विश्व बैंक के पास पहुँचा, वर्ल्ड बैंक के पास पहुँचा और विश्व बैंक ने एक व्यक्ति है रेमंड, इनकी आ, इनकी सहायता से 1960 में 1960 में एक समझौता तैयार किया और उस समझौते को कहा जाता है इंडस वाटर ट्रिटी, सिंधु जल समझौता। अब इस ट्रिटी में क्या कहा गया? तो सबसे पहले जो सिंधु नदी तंत्र की छह नदियाँ हैं उन्हें दो भागों में बांटा गया। इस तरीके से आप देखेंगे कि ये सिंधु नदी इस तरीके से जा रही है जो अरब सागर में मिलती है। तो जो तीन नदियाँ हैं दो भागों में इसे बांटा गया। एक तरफ वेस्टर्न रिवर, पश्चिमी नदियाँ, और दूसरी तरफ इन्हें बांटा गया ईस्टर्न रिवर अर्थात पूर्वी नदी। तो पूर्वी नदी में शामिल हुई सतलज जो आपको दिखाई देगी, सतलज के अलावा रावी और रावी के अलावा ब्यास। वेस्टर्न नदी में जो शामिल हुआ दोस्तों उसमें शामिल थी इंडस, इंडस के अलावा झेलम और झेलम के अलावा चेनाब नदी, चेनाब नदी। समझौते में यह कहा गया, इस समझौते में यह कहा गया कि जितनी भी पश्चिमी नदियाँ हैं, वेस्टर्न रिवर हैं, इन पश्चिमी नदियों के 80% पानी पर पाकिस्तान का अधिकार होगा और जो 20% पानी है उस पर भारत का अधिकार होगा। और पूर्वी नदी अर्थात ईस्टर्न रिवर के बारे में कहा गया कि पूर्वी नदियों के पूर्वी नदियों के 80% पानी पर भारत का अधिकार होगा, इंडिया का अधिकार होगा और 20% पानी पर पाकिस्तान का अधिकार होगा, पाकिस्तान इन्हें यूज करेगा। यही है सिंधु जल समझौता, इंडस रिवर या इंडस वाटर ट्रिटी। और इसे दोस्तों दुनिया का सबसे उदार जल समझौता कहा जाता है, सबसे ज्यादा लिबरल अग्रीमेंट कहा जाता है। अब हाल ही में यहाँ पर कुछ विवाद आए। विवाद क्या आए दोस्तों कि जो झेलम है, झेलम इसकी एक सहायक नदी है किशन गंगा, जिसे पाकिस्तान में नीलम के नाम से जाना जाता है। तो किशन गंगा रिवर पर एक प्रोजेक्ट बनाना शुरू किया भारत ने, जिसे किशन गंगा प्रोजेक्ट कहा जाता है। तो जैसे ही ये प्रोजेक्ट बनना शुरू हुआ तो पाकिस्तान चला गया कि देखो देखो भैया ये तो गलत कर रहे हैं, भारत जो है वो ज्यादा पानी का उपयोग कर रहा है।
तो फिर भारत ने बनाया कि देखो हम यहाँ पर डैम नहीं बना रहे हैं, हम यहाँ run of the river project बना रहे हैं। देखो डैम दो दो तरीके से आप बिजली बना सकते हैं। एक तो आप डैम बनाओ और पानी को स्टोर करो, फिर आप बिजली बनाओ। लेकिन भारत ने यहाँ पर कहा कि हम सिर्फ बिजली बनाने के लिए पानी यूज करेंगे, तो पानी हम नहीं रोकेंगे। तो बाद में इस परियोजना को लागू कर दिया गया। एक मिनट रुकिए, मैं आपको कुछ परियोजनाओं के नाम और बताता हूं, मैंने जस्ट अभी लिखे हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। जैसे कि झेलम नदी है, तो जो झेलम रिवर है तो इस पर एक किशन गंगा प्रोजेक्ट हो गया। किशन गंगा के अलावा झे, झेलम नदी पर दो प्रोजेक्ट हैं भारत के। एक तुलबुल परियोजना है, ये मैं नोट्स में भी डाल दूंगा, तुलबुल परियोजना है, और दूसरा उरी परियोजना है, उरी प्रोजेक्ट है। उसके अलावा दोस्तों जो चेनाब रिवर है, तो चेनाब नदी पर भी तीन प्रोजेक्ट हैं। एक सलल परियोजना है, सलल परियोजना के अलावा दुलहस्ती परियोजना है, और दुलहस्ती परियोजना के अलावा बगलीहारी परियोजना है। तो ये कुछ प्रोजेक्ट हैं जिनका पाकिस्तान हमेशा से विरोध करता रहा है। और खास तौर पर आप किशन गंगा प्रोजेक्ट के बारे में याद रखिएगा। और किशन गंगा जो है वो झेलम की एक सहायक नदी है और जिस पर भारत ने किशन गंगा प्रोजेक्ट बनाया है। यह भी याद रखिएगा कि चेनाब नदी पर भारत तीन प्रोजेक्ट बना रहा है। एक दुलहस्ती परियोजना, दुलहस्ती परियोजना बनाई जा रही है भारत के द्वारा, एक सलल परियोजना बनाई जा रही है और एक बगलीहारी परियोजना बनाई जा रही है। उसी तरह झेलम नदी पर याद रखिए एक उरी परियोजना है दोस्तों, जो आपको याद रखना है, और एक तुलबुल परियोजना है, ठीक है। तो ये मैं आपको नोट्स में भी प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये कुछ चीजें हैं which you need to remember. और पाकिस्तान इनका विरोध करता है, उसका कहना है कि इससे जो इंडस वाटर ट्रिटी है उसका भारत उल्लंघन कर रहा है, पर ऐसा नहीं है। और देखा जाए तो देखिए मैक्सिमम नदियां इंडिया से ही ओरिजिनेट हो रही हैं, तो भारत के पास ऑलरेडी भारत ने एक बहुत उदार समझौता किया है, इंडिया ने ऑलरेडी एक बहुत लिबरल अग्रीमेंट किया है। तो ये है दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच में कुछ प्रमुख मुद्दे। उसके अलावा आप जानते हैं कि 2 जनवरी 2016 को पाकिस्तान ने पठानकोट हमला किया, 18 सितंबर 2016 को उरी पर हमला किया गया, 19 इसके जवाब में भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक की थी 19 सितंबर के दिन, 14 फरवरी 2019 को पुलवामा हमला किया गया और फिर भारत ने हवाई मार्ग से सर्जिकल स्ट्राइक की थी। तो ये हाल ही में कुछ रिसेंट डेवलपमेंट है, ठीक है। तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच के प्रमुख मुद्दे हैं, इंडिया और पाकिस्तान के बीच के मेजर इश्यूज हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज का आखिरी टॉपिक हम डिस्कस करेंगे और अब हम भारत और नेपाल सीमा की चर्चा करेंगे, इंडिया नेपाल बॉर्डर की अब हम चर्चा करेंगे। तो याद रखें दोस्तों कि भारत और नेपाल के बीच में।
सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा है, 1751 किलोमीटर की बाउंड्री है। यह एक खुली सीमा है, ओपन बाउंड्री है और भारत के राज्य, पाँच राज्य हैं। जैसे सबसे पहले यहाँ देखेंगे तो उत्तराखंड दिखाई देगा, फिर यहाँ आएँगे तो यूपी दिखाई देगा, इसके बाद बिहार दिखाई देगा, फिर थोड़ा सा हिस्सा वेस्ट बंगाल का है और यहाँ सिक्किम, और बीच में दोस्तों नेपाल दिखाई देगा। तो भारत के पाँच राज्य हैं जो कि नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। देखो, कभी भी भारत और नेपाल के बीच में कुछ विवाद आया नहीं, लेकिन हाल ही में नेपाल ने एक विवाद क्रिएट किया सुगौली की संधि का हवाला देकर। क्या विवाद है समझिए। देखिए, नेपाल ने क्या किया, उत्तराखंड के तीन इलाके हैं दोस्तों। एक इलाके का नाम है काला पानी, दूसरा इलाका है लिम्पियाधुरा और तीसरा इलाका है लिपुलेख। ये तीनों ही इलाके उत्तराखंड के हैं, मतलब ये तीनों ही इलाके भारत के हैं। नेपाल ने अभी एक मैप जारी किया और नेपाल ने लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और काला पानी, इन तीनों को अपना हिस्सा बताया और यहीं से भारत और नेपाल के बीच में इस विवाद की शुरुआत हुई। नेपाल ने कहा कि देखिए, एक सुगौली की संधि हुई थी 1816 में, 1816 में सुगौली की संधि हुई थी और नेपाल का कहना है कि इस संधि के हिसाब से जो काली नदी है, अर्थात जिसको हम भारत में महाकाली नदी के नाम से जानते हैं, तो काली नदी के पूर्व, मतलब अगर ये काली नदी है तो काली नदी के ईस्ट में जितना भी इलाका है वो सारा का सारा इलाका नेपाल का है। और उसी के तहत उसका कहना है कि लिम्पियाधुरा, काला पानी और लिपुलेख नेपाल के हिस्से हैं, जबकि ये गलत है। हम जानते हैं कि ये तीनों हिस्से भारत के हैं, इंडिया के आते हैं। तो नेपाल ने सुगौली की संधि का हवाला दिया और कहा कि काली नदी के बाद, अर्थात महाकाली नदी के बाद जितना भी पूर्व में इलाका है वो सारा इलाका नेपाल का है। तो यही एक मुद्दा निकल के आया। तो प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि लिम्पियाधुरा कहाँ पर है, तो ये उत्तराखंड में आता है। और काला पानी और लिपुलेख ये जगह की नाम है और ये भी दोस्तों उत्तराखंड में ही आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आखिरी टॉपिक और पढ़ ही लेते हैं, भारत और म्यांमार की सीमा, इंडिया और म्यांमार की बाउंड्री। क्या-क्या विवाद है, क्या चीजें हैं, इस बात को समझने का प्रयास करते हैं। तो भारत और म्यांमार के बीच में 1643 किलोमीटर की सीमा है, 43 किलोमीटर की बाउंड्री है। और हम जानते हैं बड़ी सीधी सीधी सीमा है, इस तरह की की बाउंड्री है। यहाँ पर भारत है और यहाँ पर म्यांमार है। अगर भारत के राज्यों की बात करें तो यहाँ अरुणाचल प्रदेश आता है, फिर नागालैंड आता है, मणिपुर आता है और मिजोरम आता है। तो ये भारत के चार राज्य हैं, एक, दो, तीन, चार। अब इसमें हमने ये भी डिस्कस किया था कि भारत और म्यांमार के बीच में जो सीमा है वो एक नेचुरल बाउंड्री है, वो एक प्राकृतिक सीमा है। और भारत और म्यांमार के बीच में ये सीमा एक पर्वत बनाता है और इस पर्वत का नाम है अराकान योमा पर्वत। अराकान योमा पर्वत, अराकान योमा माउंटेन, जो हिमालय का ही एक हिस्सा है, हिमालय का एक हिस्सा जो अंडमान निकोबार तक का हिस्सा है। तो अंडमान निकोबार से यहाँ तक ये पर्वत श्रेणी है, अंडमान निकोबार वाला हिस्सा नीचे धस गया था दोस्तों, ठीक है। तो अराकान योमा माउंटेन, तो ये याद रखिएगा कि भारत और म्यांमार के बीच में नेचुरल बाउंड्री है जो अराकान योमा पर्वत बनाता है। अगर आपने अब तक करेक्ट नहीं किया है तो कल मुझसे एक गलती हुई थी, फिर से करेक्ट कर लीजिए कि फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बीच में जूरा पर्वत बाउंड्री बनाता है। कल मैंने स्पेन बोल दिया था, जबकि स्पेन और फ्रांस के बीच में पाइनरीज करके एक माउंटेन है, वो सीमा बनाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भारत और म्यांमार के बीच में कौन-कौन से मुद्दे हैं। ये देख लो, ये अराकान योमा पर्वत है, ये म्यांमार है, ये इंडिया है, ठीक है। यहाँ से इरावदी नदी जाती है, इरावदी नदी जाती है, ठीक। चलो, तो प्रमुख विवाद क्या है? तो भारत और म्यांमार के बीच में आतंकवाद का एक बहुत बड़ा मुद्दा है, मानव तस्करी का एक बहुत बड़ा मुद्दा है और उग्रवाद का बहुत बड़ा हिस्सा है। टेररिज्म, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और इंसर्जेंसी, ये भारत और म्यांमार के बीच में कुछ प्रमुख मुद्दे हैं। इसलिए दोस्तों कि एक यहाँ पर ट्रैफिकिंग बहुत बड़ा मुद्दा है। ट्रैफिकिंग दो प्रकार की, एक तो मानवों की तस्करी हो रही है, एक तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है और ह्यूमन के अलावा यहाँ से ड्रग ट्रैफिकिंग भी बहुत ज्यादा होती है। और यहाँ पर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म पाया जाता है, जो अपने आप को लोग मार्क्सवादी या एक्सट्रीम मार्क्सिज्म यहाँ पर पाया जाता है, तो वो भी भारत में लगातार हमले करते रहते हैं। बहुत सारे यहाँ पर आतंकवादी कैंप भी पाए जाते हैं। तो इस चीज के लिए दोस्तों म्यांमार और भारत के बीच में रिश्ते बहुत अच्छे हैं और दोनों इन चीजों को मिलकर के टैकल करते हैं। इसका उदाहरण मैं आपको बताता हूं। इसका एक उदाहरण है ऑपरेशन सनराइज 2015 और 2019 म्यांमार और भारत की सेना दोनों ने मिलकर के एक ऑपरेशन को अंजाम दिया जिसे ऑपरेशन सनराइज कहा जाता है। दोनों सेनाएँ आपस में जुड़ी और आपस में जुड़कर के म्यांमार वाले इलाके में जो आतंकवादियों के कैंप थे उन पर हमला करके वहाँ पर उनको हटाया। तो ऑपरेशन सनराइज आपको याद रखना है।
कलादान प्रोजेक्ट, ठीक है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, पर उससे पहले ये बातें जान लीजिए कि म्यांमार का जो पुराना नाम है वो बर्मा था। इसे दक्षिण पूर्व एशिया का द्वार कहा जाता है, gateway of South East Asia कहा जाता है। और भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा भारत और म्यांमार को अलग किया गया था। तो बेसिकली जो म्यांमार है वो भी ब्रिटिश भारत का ही एक हिस्सा था, पर 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा इन्हें अलग-अलग कर दिया गया। अब हमें चर्चा करनी है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो भारत और म्यांमार के बीच में है, that is Kaladan project. पहले पढ़ते हैं फिर इसको समझते हैं। कोलकाता को म्यांमार के सितवे बंदरगाह से जोड़ती है। इस परियोजना से कोलकाता और मिजोरम के बीच की दूरी 1800 किलोमीटर से घटकर के 930 किलोमीटर हो जाएगी। अब हम इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है कलादान प्रोजेक्ट। समझिए इसके बारे में क्या प्रोजेक्ट है। देखो, अभी हमने आपको भारत का मैप दिखाया था और हमने आपको एक समस्या बताई थी कि अगर पूरे भारत को, ये हमारा पूरा नॉर्थ वाला इंडिया है, अगर पूरे भारत को नॉर्थ ईस्ट इंडिया से कनेक्ट करना है तो हमारे पास साहब एक ही रास्ता है और वो रास्ता है सिलीगुड़ी कॉरिडोर। एक तो स्ट्रेटेजिक बात हो गई। दूसरा मुद्दा यह है कि अगर भारत को कोई भी सामान मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड पहुंचाना है तो उसे इतना बड़े रास्ते से होकर के पहुंचाना पड़ता है। देख रहे हैं, इतना बड़ा रास्ता घूम करके जाना पड़ता है। बांग्लादेश के साथ अभी अग्रीमेंट होना है, पर इतना बड़ा रास्ता है जो होकर के जाता है। तो इस चीज का समाधान करने के लिए भारत और म्यांमार ने एक प्रोजेक्ट बनाया और इस प्रोजेक्ट को कलादान प्रोजेक्ट कहा जाता है। इसमें क्या होगा दोस्तों कि भारत में कलकत्ता बंदरगाह ऑलरेडी है, तो कलकत्ता बंदरगाह से सामान को लोड किया जाएगा। यहां से सामान बंगाल की खाड़ी से होते हुए जो पाँच सौ उनतालीस किलोमीटर का रास्ता है सीधे म्यांमार पहुंचेगा और म्यांमार में एक बंदरगाह होगा सितवे। कौन सा बंदरगाह? सितवे बंदरगाह। फिर सितवे बंदरगाह में, में यहां पर एक नदी है और इस नदी को कहा जाता है कलादान नदी, एक सौ अट्ठावन किलोमीटर। तो इस सितवे बंदरगाह में फिर एक जहाज के द्वारा नदी में सामान भेजा जाएगा और नदी के रास्ते होते हुए एक सौ अट्ठावन किलोमीटर नदी के रास्ते होते हुए म्यांमार में एक जगह है पलेतवा, यहां पर यह जगह पहुंचेगा। फिर दोस्तों यहां से लेकर के मिजोरम तक के लिए एक हाईवे बनाया जाएगा एक सौ किलोमीटर का, और यहाँ से फिर मिजोरम में सामान पहुँच जाएगा। अभी जब कलकत्ता से मिजोरम सामान जाता है तो ये लगभग 1800 किलोमीटर का रास्ता है। जैसे ही ये योजना कंप्लीट हो जाएगी, ये रास्ता 900 किलोमीटर का बचेगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट समझ गए ना किस तरीके से काम करेगा। ये कलकत्ता बंदरगाह है, तो सबसे पहले कलकत्ता से सितवे बंदरगाह तक, कलकत्ता से सितवे बंदरगाह तक, कौन सा? बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी। अब यहाँ पर एक नदी है सितवे बंदरगाह से, उस नदी का नाम है कलादान नदी, ठीक है। तो यहाँ से लेकर के पलेटवा जो एक जगह है, वहाँ से कलादान नदी, कलादान रिवर, मतलब ये पूरा रास्ता कलकत्ता से लेकर के सितवे और सितवे से लेकर पड़ेता, ये पूरा रास्ता जलमार्ग द्वारा तय होगा। फिर यहाँ से एक एक सौ उनतीस किलोमीटर का हाईवे बनाया जाएगा म्यांमार में, और ये हाईवे मिजोरम में कनेक्ट कर देगा। तो ये रास्ता इतना कम हो जाएगा। यही है कलादान प्रोजेक्ट या कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट। तो ये है दोस्तों भारत के पड़ोसी देश और भारत के पड़ोसी देशों के साथ भारत के संबंध, उसकी सीमाएँ, उसके विवाद। तो इस टॉपिक के साथ हमने हमारा एक और बहुत बड़ा टॉपिक कंप्लीट कर लिया। कल हमारी इस पहले अध्याय की आखिरी क्लास होगी और उसमें हम भारत की जलीय सीमा के बारे में पढ़ेंगे। उसमें हम इंडिया की वाटर बाउंड्रीज को डिस्कस करेंगे। एक इंपॉर्टेंट बात बता दूँ कि हमारा आधुनिक भारतीय इतिहास का कोर्स अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर चल रहा है, जो मुख्य परीक्षा के लिए है, जो मेंस एग्जामिनेशन के लिए है। प्रॉपर हिंदी और इंग्लिश के अलग-अलग नोट्स हैं और बहुत अच्छे तरीके से आंसर राइटिंग के साथ हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। अभी एक ऑफर भी आया है, जनरली दो साल का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो दो साल का सब्सक्रिप्शन आपको चौदह हजार आठ सौ उनचास रुपए में पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप मेरा कोड एस जी लाइव इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर रेफरल कोड के रूप में, तो आपको ये दो साल का सब्सक्रिप्शन तो मिलेगा ही, उसके अलावा दोस्तों आपको छह महीने का एक्सटेंशन मिलेगा, मतलब 24 महीने की जगह 30 महीने तक अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा। तो इस सब्सक्रिप्शन को जरूर अभी लीजिए। पाँच और छह तारीख कल पूरे दिन ये ऑफर रहेगा। मेक श्योर कि आप ये सब्सक्रिप्शन ले लें तो आपको इसका फायदा मिलेगा, ठीक है। और इस ऑफर का फायदा उठाइए। प्लीज मेरा कोड एस जी लाइव इस्तेमाल कीजिए। ये वो सारे विषय हैं जो मैंने अनअकैडमी पर पढ़ाए हैं। उम्मीद करता हूँ ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। आज की क्लास में जैसा मैंने कहा था थोड़ी सी बड़ी क्लास होगी, लेकिन हमने बहुत सारे टॉपिक को कवर कर लिया है। कल इस टॉपिक की आखिरी क्लास है। फिर दोस्तों हम सात, आठ और नौ तारीख को एमसीक्यू लगाएँगे इसके अनअकैडमी की स्पेशल क्लास पर।
एक बात मैं फिर से बता दूँ कि मैं दो दिन का गैप लूँगा, दो या तीन दिन का, मुझे बाहर जाना है तो ये क्लास नहीं होगी, लेकिन कल ये क्लास होगी और परसों बाहर जाऊँगा तो बाहर से मैं आपकी एमसीक्यू वाली क्लास कंडक्ट करा लूँगा। अपना ख्याल रखिए, बहुत खुश रहिए, God bless you and let's crack it.